आज हम इंग्लिश का पेपर डिस्कस करेंगे, ये भी दिसंबर 2023 में, है ना? सबसे पहले स्टार्टिंग में पेपर जब होता है तो इंग्लिश हिंदी का होता है। तो देखो क्या क्या चीजें रहेंगी, सात क्वेश्चन होते हैं, है ना। There are seven questions that are compulsory in nature. इसके बाद क्या है, मार्क्स क्या है, साथ साथ में इंडिकेट किए गए हैं। लेजिबल हैंड राइटिंग में लिखिए, इंग्लिश में लिखना होगा। वर्ड लिमिट साथ में जहां स्पेसिफाई की गई है वहां पर आपको उतने वर्ड्स में लिखना होगा। इसके अलावा लेफ्ट, जैसे ना कि एनी पोर्शन पेज और portion left blank must be clearly struck off और रीचेकिंग और रीइवैल्यूएशन इज नॉट अलाउड। ये बातें इन्होंने कही है और इसके साथ हम स्टार्ट करते हैं। देखो पहला क्वेश्चन क्या था, rewrite the following sentences after making necessary corrections if any. अगर कोई भी करेक्शन है वो बतानी है, अननेसेसरी चेंज नहीं करना है। तो यहाँ पे क्या है, I have accepted the offer yesterday. ठीक है, तो पहला ये है, I have accepted the offer yesterday. तो इसको करेक्ट करने के लिए यहाँ पर सेंटेंस क्या होगा, I have accepted the offer yesterday. यहाँ पर आपको जो टेंस की इनकंसिस्टेंसी है इसको ठीक करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पर ये कौन सा टेंस यूज कर रहा है, present perfect tense. I have accepted, जैसे होता है कि ये कॉन्टिन्यूअसली चल रहा है, जो हैव एक्सेप्टेड होता है ये जनरली क्या दिखाता है कि उस टाइम पे जो एक्शंस हो रहे हैं वो मतलब प्रेजेंट परफेक्ट है ना, जो उस समय पर टाइम है वो स्पेसिफाइड नहीं है। ठीक है, एक तो ये चीज डिनोट करता है, ठीक है, टाइम स्पेसिफाइड नहीं है। और दूसरा किस चीज के लिए होता है, कोई भी जो एक्शन हो रहा है जो स्टार्ट कर दिया गया है ना, पास्ट में हमने उसको शुरू कर दिया था और वो कंटिन्यू हो रहा है। तो जो एडवर्ब है, जैसे हमारा, जैसे एडवर्ब येस्टरडे है, है ना, ये स्पेसिफाई क्या करता है, कोई टाइम जो एक मतलब बेसिकली येस्टरडे के लिए हमको सिंपल पास्ट टेंस लगता है। ठीक है, सिंपल पास्ट टेंस इसके साथ यूज, तो करेक्ट सेंटेंस यहाँ पर क्या रहेगा, I accepted the offer yesterday. तो जो सिंपल पास्ट टेंस है एक्सेप्टेड है ना, ये अप्रोप्रिएट क्यों है, क्योंकि जो एक्शन है क्या कि वो एक्सेप्ट कर रहे हैं ऑफर, ये कब हुआ था, ये एक स्पेसिफिक टाइम में हुआ था पास्ट के, और वो स्पेसिफिक टाइम क्या है, येस्टरडे। ठीक है, तो यहाँ पर जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है वो सूटेबल नहीं हो रही है। क्यों नहीं हो रही है, क्योंकि वो किसके साथ पेयर करती है, वो स्पेसिफिक टाइम एक्सप्रेशन के साथ करती है। ठीक है ना, तो उसकी रेफरेंस किसके साथ होगी, किसी स्पेसिफिक टाइम के साथ, है ना। नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, do you mind in having a cup of coffee और मिल्क। तो यहां पर जब करेक्ट करना है इस सेंटेंस को, हमने क्या देखना है इसमें, देखो इशू कहाँ आ रहा है, एक प्रेपोजिशन की जो यूसेज है है ना, इसमें इशू है। प्रेपोजिशन क्या होता है, कोई भी जैसे इंग्लिश ग्रामर में ये एक्सप्रेस करता है रिलेशनशिप, जो नाउन है, है ना, या प्रोनाउन होगा। नाउन स्पेसिफिक किसी चीज के लिए यूज होता है, है ना, नाउन जैसे हम कहते हैं, प्रोनाउन उसको डिनोट करने के लिए। तो जो नाउन और प्रोनाउन है या कोई और वर्ड सेंटेंस के अंदर रहेगा तो उसके साथ रिलेशनशिप क्या है, ये किससे पता लगता है, प्रेपोजिशन से। ये क्या बताता है प्रेपोजिशन, अगर हम देखेंगे कोई भी रिलेशनशिप है जगह के साथ, टाइम के साथ, डायरेक्शन के साथ, या है ना आप इंट्रोडक्शन जब दे रहे हो किसी ऑब्जेक्ट के बारे में उस टाइम पर भी यूज होता है। जो छोटे वर्ड, छोटे छोटे वर्ड्स के साथ यूज किया जाता है, डायरेक्ट नाउन्स प्रोनाउंस के फ्रंट में लगाया जाता है। तो यहाँ पर जैसे हम इशू देखेंगे, प्रॉब्लम क्या है, जो वर्ड इन है आफ्टर किसके लग रहा है, डू यू माइंड, तो हम क्या करेक्शन क्या है, इस इन को हटा देंगे सेंटेंस से, ठीक है। तो करेक्टेड सेंटेंस हमारा क्या होगा, है ना, do you mind having a cup of coffee और मिल्क, ठीक है। जब हम डू यू माइंड शब्द यूज करते हैं, ठीक है, यहां पर इनकी जरूरत नहीं है। क्यों, जो वर्ब है, जैसे हम कहते हैं ना कि नेक्स्ट वर्ब यहां पर जो भी रहेगा, तो यहां पर जैसे हम कह रहे हैं अगर हम do you mind having directly भी कहते हैं, ठीक है, तो ये कैसा है, ये इसी तरीके से जैसे ना is it okay with you to have a cup of coffee और मिल्क, इसके एक शॉर्टर वे में कहने का एक ये तरीका रहेगा। जैसे फ्रेज है हमारा डू यू माइंड, ये टिपिकली किसके साथ फॉलो करता है, जैसे जिरंड है हमारे यहाँ पर जो आई आई एन जी फॉर्म होता है ना वर्ब के साथ, तो वहां पर होगा। तो बिना प्रपोजिशन इनके ये यूज होता है। देखो इंग्लिश में क्या होता है, कुछ सर्टेन वर्ब्स है, कुछ फ्रेजेस है, वो प्रेपोजिशन के साथ है ना, जैसे हम कहेंगे तो वहां पर वो नहीं लगते हैं। प्रपोजिशन इसलिए भी थोड़ा कंफ्यूजिंग रहता है ना, क्योंकि कुछ केसेस होते हैं और वो ना याद करने वाले होते हैं कि इस कंडीशन में ऐसा होता है। तो यहाँ पर आप देखोगे जो सेंटेंस है, तो यहाँ पर स्मूथली आस्क कर रहा है कि जो इंसान है वो कॉफी पीना चाहता है या नहीं पीना चाहता है, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर हम देखें, Meena is usually getting up late, ठीक है, Meena is usually getting up late जो है, यहां पर इशू क्या आ रहा है, टेंस का, ठीक है ना, टेंसेस का इशू है, तो यूजुअली गेट्स अप लेट। अब इसको हम समझने लगे, तो ओरिजिनल सेंटेंस क्या यूज कर रहा है, present continuous tense, is getting up. Is getting up किसके लिए यूज किया जाए, जनरली प्रेजेंट कंटिन्यूअस अगर हम देखेंगे तो ये एक्शंस जो भी हो रहे हैं, जो अभी हो रहे हैं और किसके लिए है ना, या कोई टेम्परेरी एक्शन कुछ समय के लिए होता है। लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर हम क्या डिस्कस कर रहे हैं इस क्वेश्चन में, एक हैबिचुअल एक्शन या रूटीन को शो कर रहे हैं। सिर्फ मीना है, ठीक है, मीना का क्या है, यूजुअल टाइम, मतलब जो उसके रोज उठने का टाइम है उसकी बात की जा रही है ना।
ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्या यूज करें, तो सिंपल प्रेजेंट टेंस ये ज्यादा अप्रोप्रिएट रहेगा कि वो गेट्स अप, वो कितने बजे उठती है, ये करेक्ट फॉर्म रहेगा हमारा, ठीक है। तो गेट्स अप करेक्ट फॉर्म है यहाँ पर यूज, क्यों? क्योंकि यूजुअली, यूजुअली का मतलब क्या शो कर रहा है, यूजुअली शब्द क्यों यूज किया जाता है, ये दिखाने के लिए कि ये एक उसकी रेगुलर हैबिट है। तो रेगुलर हैबिट की हम जब बात करेंगे वो अलाइन करें, तो यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट टेंस, ठीक है, इसका यूजेज होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं गोविंद इज एल्डर देन और ओल्डर देन और ओल्डर देन या एल्डर फ्रॉम हिज ब्रदर। तो यहाँ पर कैसे करेंगे, तो corrected sentence Govind is older than his brother. अगर हम इंग्लिश में समझने की कोशिश करें, देखो यहाँ पर हो क्या रहा है, एक कंपैरिजन की बात हो रही है। जब हम दो लोगों को कंपेयर करते हैं तो उस समय पर क्या ओल्डर देन वर्ड यूज होता है। जो ओल्डर है ये कंपैरिजन के लिए ना, ओल्डर यानी ये किसमें, एज में, और फिर उसके बाद देन, ये प्रेपोजिशन यूज की जा रही है, ठीक है, क्योंकि दो के बीच में कंपैरिजन हो रहा है। जो फ्रेज है जिसे हम देखेंगे ना, एल्डर देन, ओल्डर टू और एल्डर फ्रॉम, ये ग्रामेटिकली करेक्ट यहाँ पर नहीं है इस कॉन्टेक्स्ट में। क्यों? जो एल्डर है, एल्डर को हम कैसे यूज कर रहे हैं, एक एडजेक्टिव की तरह, लेकिन यहाँ पर ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, अगर हम देखो एल्डर और ओल्डर में कैसा अगर हम कंपैरिजन देखेंगे ना, एडजेक्टिव जब यूज होता है तो ज्यादा फॉर्मल जब हम कहेंगे, ठीक है, तभी हम जब फॉर्मल हो, लास्ट कॉमन कौन सा है, एल्डर देन ओल्डर, ठीक है। तो यहाँ पर वही है कि एल्डर देन की अगर हम बात करेंगे कि क्या स्ट्रक्चर में फिट कर रहा है, नहीं, इसलिए हम क्या कह रहे हैं, he is older than his brother, older हम यूज करेंगे। नेक्स्ट हम क्या बात करें, despite close friendship Tarak did not respond to my letter yet, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ इशू क्या है, जो प्रेपोजिशन है, रिस्पॉन्स पार्ट में प्रेपोजिशन मिसिंग है, उसको ठीक करना है, ठीक है ना। सेंटेंस हमारा क्या होगा, despite our close friendship Tarak has not responded to my letter yet. देखो क्या क्या इश्यूज, पहले हम बात कर रहे हैं प्रेपोजिशन, जो हमारा फ्रेज है, ठीक है, रिस्पॉन्ड है ना, माय लेटर, इसको क्या होना चाहिए, रिस्पॉन्ड टू माय लेटर। जो वर्ब हमारा रिस्पॉन्ड रहेगा ये क्या रिक्वायर करता है, एक प्रेपोजिशन रिक्वायर करता है टू। जब ये इंडिकेट कर रहा है एक रिस्पॉन्स को तो हमको टू लगाना होगा। दूसरी बात यहाँ पर जो हमारे वर्ब का टेंस है, ठीक है, तो हैज नॉट रिस्पॉन्डेड क्या प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, किस क्या बोल रहे हैं, हैड नॉट, है ना। तो हैड नॉट क्या हो जाए फिर वही, अब पास्ट, एक तरफ हम पास्ट की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ क्या है, है ना, रिस्पॉन्ड माई येट, प्रेजेंट में हम बात कर रहे हैं ना, अभी अभी तक मेरे पास जवाब नहीं, इसीलिए पास्ट वाले टर्म्स को हम नहीं ले रहे हैं। ठीक है, जो हम वर्ब टेंस की बात करें तभी ना ये हैज नॉट रिस्पॉन्डेड, क्या बात कर रहे हैं, प्रेजेंट परफेक्ट, तो यहाँ पर ये डिड नॉट रिस्पॉन्ड ये ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। क्यों? क्योंकि अभी तक एक्शन नहीं हुआ है, है ना। अभी अभी अगर हम देखें ना, ये रेलेवेंट प्रेजेंट टाइम में हम देखेंगे और इसमें स्पेसिफाइड कोई टाइम नहीं है कि इस पास्ट के साथ उसको हम स्पेसिफाई करें। हम क्या कह रहे हैं, अभी तक उन्होंने मुझे रिस्पॉन्ड नहीं किया है। ठीक है, फिर इसमें एक आवर लगाया हमने, है ना, तो आर क्यों लगाया हमने, क्लोज फ्रेंडशिप, ये क्लैरिटी दे रहा है, वो इंडिकेट कर रहा है वो फ्रेंडशिप किसके बीच में है। जिसने ये सेंटेंस कहा despite our close friendship Tarak did not respond to my letter, वो इंडिविजुअल, वो जो स्पीकर है और तारक है, उसके बीच का रिलेशनशिप, इसलिए हमने साथ में अवर शब्द यूज किया है। ठीक है, कि यहां तक कोई प्रश्न? नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, डू एज डायरेक्टेड, क्या क्या कह रहे हैं। पहला, when did you reach home yesterday, ये क्वेश्चन मार्क है। सुमन सेड टू रवि, आप कब पहुंचे कल। इसको क्या करना है, इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करना है। ठीक है, तो देखो जब इनडायरेक्ट स्पीच में आप चेंज कर रहे होते हो तो दोनों चीजें, देखने का तरीका जो पर्सपेक्टिव है और दूसरा जो टाइम रेफरेंस है, इन दोनों चीजों का ध्यान रखना होता है। ठीक है, तो when did you reach home yesterday, Suman said. तो यहाँ पर जो रिपोर्टिंग वर्ब है सबसे पहले तो चेंज करना पड़ेगा। ओरिजिनल सेंटेंस में हमारा रिपोर्टिंग वर्ब क्या रहेगा, है ना, जिसने सेड, सेड को हम क्या चेंज करेंगे, आस्क्ड। ठीक है, तो इनडायरेक्ट स्पीच में सेड का आस्क्ड बन जाएगा। फिर जो हमारे इन, है ना, ये कंजक्शन की जब हम बात करते हैं, जो डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं जनरली कैसे इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, जैसे कंजक्शन इफ यूज होगा या व्हाटएवर। पर जो क्वेश्चन हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चनिंग वर्ड के साथ, व्हेन, वेयर, वाई एक्सेट्रा, तो इन सब में क्या होगा, सेम वर्ड यूज किया जाता है। ठीक है, सेम को हम क्वेश्चन वर्ड को रख सकते हैं जब इनडायरेक्ट स्पीच यूज कर रहे हो। तीसरी चीज हम क्या ध्यान रखेंगे, जो यहाँ पर हमारा टेंस का शिफ्ट हो रहा है, तो टेंस कैसे शिफ्ट होगा, जैसे रिपोर्टिंग वर्ब है ये पास्ट टेंस में है, ठीक है, तो यहाँ पर सेड के साथ उसको यूज किया जा रहा है, तो जो वर्ब टेंस हमारे रिपोर्टेड स्पीच में यूज करेंगे तो उसमें एक शिफ्ट होगा, एक स्टेप बैक चला जाता है वो रिपोर्टिंग के टाइम पर। तो यहाँ पर क्या रहेगा, जो यहाँ क्वेश्चन में स्पेसिफिक पास्ट इवेंट है ना, रीच्ड होम येस्टरडे, तो टेंस यहाँ पर क्या है, पास्ट सिंपल ही रहेगा। ठीक है, फिर एक प्रोनाउन चेंज की भी बात होती है, तो प्रोनाउन हमारे यहाँ पर क्या है, जैसे यू है डायरेक्ट स्पीच में, तो रवि के पर्सपेक्टिव से हम कह रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सुमन बोल रही है रवि के बारे में, तो यू से क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा। इसके अलावा जो हमारा टाइम एक्सप्रेशन एडजस्टमेंट की हम बात करते हैं, तो जो शब्द येस्टरडे है, येस्टरडे को भी हमको एडजस्ट करना पड़ेगा टाइम के लिए, ठीक है। तो येस्टरडे क्या हो जाएगा? प्रीवियस डे और the day before, previous day या डे बिफोर यूज कर सकते हो। तो अगर हम इन सारे चेंजेस को करेंगे तो इनडायरेक्ट स्पीच अगर हम देखें, when did you reach home yesterday, Suman said to Ravi, ठीक है, क्या बन रहा है? Suman asked Ravi when he had reached home the previous day, yesterday का प्रीवियस डे हो जाएगा, ठीक है ना। अगर हम एक चीज को ध्यान रखने की कोशिश करें, टिपिकली पास्ट है ना, यहाँ सिंपल जैसे हम कहेंगे डिड रीच, ये क्या हो रहा है? हैड रीच्ड, इनडायरेक्ट स्पीच में होगा, ठीक है। दोनों तरफ से हो सकता था, दोनों चीजें चल सकती है। पास्ट परफेक्ट यहाँ पे यूज किया जा रहा है किस चीज के लिए? उस एक्शन को एम्फसाइज करने के लिए कि वो रीच कर गया, ठीक है, और ये कंप्लीट हो चुका है, बोलने से पहले इंसान पहुँच चुका था, वो रीच कर चुका है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। तो इसमें क्या है, हर एक सेंटेंस में कुछ कहा गया है, है ना, हमने वो चीजें करनी है। तो beside preparing for the interview I also updated my biodata. इसको रीराइट करना है सेंटेंस में, और शुरू कैसे करना है? आई नॉट ओनली, ठीक है, beside preparing for the interview I also updated my biodata. दो काम किए हैं साथ में। तो यहाँ हम क्या देखेंगे, हमको इंश्योर करना है कि जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर है दोनों चीजों को ये एम्फसाइज करे। पहला क्या है कि इंडिविजुअल क्या कर रहा है, उसने इंटरव्यू की तैयारी करी, और दूसरा क्या काम किया, अपना बायोडाटा अपडेट किया। तो दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ओरिजिनल सेंटेंस जो beside preparing for the interview also updated my biodata, इसको कैसे करेंगे? आई, क्यों उसमें क्या है, आई नॉट ओनली, तो नॉट ओनली में prepared for the interview but also, क्योंकि नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो होता है, but also updated my biodata, ठीक है। देखो पैरेलल स्ट्रक्चर्स की हम बात करते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, जब आप नॉट ओनली यूज करते हो साथ में बट ऑल्सो भी यूज होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है एक जो हमारा पैरेलल स्ट्रक्चर होता है इसको मेंटेन करने के लिए। तो दोनों जैसे नॉट ओनली होगा तो साथ में बट ऑल्सो भी होगा, ठीक है। तो ये करेक्ट ग्रामेटिकल फॉर्म को रखने के लिए इसको रखते हैं। इस केस में यहाँ पर दोनों को हमने रखना था, जैसे ना ये प्रिपेयर्ड है और अपडेट किया, इनको पैरेललिज्म में रखने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पास्ट सिंपल टेंस में दोनों को रखना पड़ेगा ताकि पैरेललिज्म दिखे ना, पास्ट सिंपल इसीलिए हमने यूज किया। और दूसरी बात जो हमारा फोकस पे शिफ्ट की हम बात कर रहे हैं, ओरिजिनल सेंटेंस किससे स्टार्ट करना है, बिसाइड, तो इसमें ऐड कर रहे हैं कि एडिशनल एक्शन, प्राइमरी जो हमारा एक्शन था उसके साथ हमने एक और एक्शन ऐड किया। क्यों, उसमें क्या है, not only but also, but हमने नॉट ओनली बट ऑल्सो में हम क्या कह रहे हैं, दोनों में इक्वल वेटेज देनी है। और साथ में हमारा वर्ब टेंस है जो प्रिपेयरिंग, ये कैसे हो रहा है चेंज, प्रिपेयरिंग से प्रिपेयर्ड किस चीज के लिए? वो पास्ट टेंस के लिए, ठीक है। और यहाँ पर रहेंगे ना, क्योंकि वहां पर अपडेटेड है ना शब्द, तो उसके साथ पैरेललिज्म में प्रिपेयर्ड, तो यहाँ पर कंसिस्टेंसी रहेगी। इसके अलावा जो हम कंजंक्शन की बात करते हैं, नॉट ओनली बट ऑल्सो, ठीक है, ये कोरिलेटिव कंजंक्शन है, दो को कनेक्ट करने के लिए, तो इसमें इक्वल सिग्निफिकेंस दोनों की दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या दिख रहा है, स्पीकर है, उसने दो काम करे और वो दोनों इक्वल इंपॉर्टेंस के थे। एक क्या था, उसने इंटरव्यू की तैयारी करी, और दूसरा उसने क्या किया, जो उनका बायोडाटा था उसको अपडेट किया। नॉट ओनली के साथ but also. Sahil did not share the complete information, so I couldn't prepare well. ठीक है, इस सेंटेंस को हमने रिफ्रेज करना है, रीराइट करना है। कैसे? इफ साहिल, ठीक है, इफ साहिल से स्टार्ट करके हमने इसको आंसर करना है। और यहां पर कैसा रहेगा, एक कंडीशनल सेंटेंस है। कंडीशनल सेंटेंस में क्या, एक कंडीशन पूरी होगी तो फिर दूसरा काम होगा। ओरिजिनल सेंटेंस में क्या कह रहा है कि Sahil did not share the complete information, Sahil ने हमको पूरी इंफॉर्मेशन नहीं दी इसलिए हम प्रिपेयर नहीं कर पाए। तो इसमें क्या होगा, if Sahil had shared the complete information I could have prepared well. देखो कंडीशनल स्ट्रक्चर्स होते हैं सेंटेंस, नॉर्मली ये थर्ड कंडीशनल फॉर्मेट है, ठीक है। थर्ड कंडीशन हम कब यूज करते हैं, ये किसी पास्ट सिचुएशन के बारे में जो नहीं हुई, ठीक है, एक हाइपोथेटिकल रिजल्ट की जब हम बात कर रहे होते हैं वहां पर हम थर्ड कंडीशन फॉर्मेट की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या है कि ये पास्ट सिचुएशन है, वो नहीं हुआ इसलिए ये भी नहीं हुआ, और वो जो दूसरी बात नहीं हुई थी क्या वो हाइपोथेटिकल है? वो बिल्कुल हाइपोथेटिकल है, ठीक है ना। उसने ऐसा नहीं किया इसलिए मैंने ऐसा नहीं किया, तो जो मैंने नहीं किया वो तो किया ही नहीं, हाइपोथेटिकल हो गया ना। अगर हम वर्ब टेंस की बात करें, जो वर्ब टेंस का चेंज रहेगा तो जो थर्ड कंडीशनल होता है, ठीक है, तो इफ जो हम यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस का, हैड शेयर्ड, ठीक है, तो इसमें क्या है, ये कंडीशन बता रहा है कि अगर उसने पास्ट में हैड शेयर्ड, और हुआ क्या, ये ये मीट नहीं हुई, ठीक है, मेन क्लॉज यहां पर क्या रहेगा कि वो कर सकता था, जो कुड हैव होता है ये फॉलो किससे होता है, पास्ट पार्टिसिपल क्या रहेगा, जैसे प्रिपेयर्ड है यहाँ पर, तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है, एक हाइपोथेटिकल आउटकम कि कुछ ऐसा होना चाहिए था बट ऐसा हुआ नहीं, that condition did not met. और दूसरा जो हमारी इंप्लाइड कॉजालिटी हम कहते हैं, ठीक है, कि ऐसा नहीं हुआ तो उसकी इंप्लाइड दूसरी चीज नहीं हुई। तो ओरिजिनल सेंटेंस एक्सप्लिसिटली क्या कहता है, I so I couldn't prepare well.
है ना। अब इसको रीरिटन में जब हम इसको दोबारा से लिख रहे हैं तो कॉजालिटी में जो चेंज रहेगा, तो जो हमारा कंडीशनल स्ट्रक्चर्स है ये क्या सजेस्ट करता है कि जो एबिलिटी है प्रिपेयर करने की वेल, ये किससे कंटिजेंट थी, किससे कनेक्टेड थी, कि अगर कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल गई होती साहिल से तो फिर इसने आगे काम किया होता, ठीक है। और कहीं ना कहीं क्या एक शिफ्ट इन पर्सपेक्टिव भी है देखने का तरीका। तो ओरिजिनल सेंटेंस क्या स्टेट करता है, है ना, कि इवेंट जैसे हो रहे हैं। रीरिटन सेंटेंस कैसे फ्रेम कर रहा है सिचुएशन को, हाइपोथेटिकली। ये किस चीज पे फोकस कर रहा है, है ना, दैट कुड हैव, है ना, अकर्ड, अगर साहिल ने अलग तरीके से काम किया होता तो ऐसा हो जाना था। तो जो हमारा रीरिटन सेंटेंस है, if Sahil had shared the complete information I could have prepared well, ये क्या क्या दिखा रहा है, मतलब देखो सेम है, क्या ओरिजिनल से इसका मतलब चेंज हुआ? नहीं, ठीक है, बट कैसा है, कंडीशनल फॉर्मेट में। किस पे फोकस कर रहा है, हाइपोथेटिकल सिनेरियो पे, किस वो साहिल के एक्शन के, कि कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे देता तो फिर प्रिपरेशन बेटर हो जाती, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं, he finally told us who was he और he was, have he been, तो इनमें से राइट ऑप्शन चूज करनी है, ठीक है। तो इस सेंटेंस में करेक्ट ऑप्शन देखनी है हमने, और करेक्ट ऑप्शन क्या है, he was. He finally told us who he was, ठीक है। क्लॉज स्ट्रक्चर को समझते हैं, जैसे इंग्लिश में जब हम यूज कर रहे होते हैं क्लॉजेज इंट्रोड्यूस किए जाते हैं क्वेश्चन में, जैसे हु, व्हाट, वेयर एक्सेट्रा, ये जितनी भी चीजें हैं ये पार्ट है एक लार्जर स्टेटमेंट के, ठीक है, जो नॉर्मली एक डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। तो जो क्लॉज है हमारा ये स्टेटमेंट को फॉलो करता है, ठीक है, जो वर्ड ऑर्डर है, ठीक है, क्वेश्चन, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन वर्ड ऑर्डर है उसके साथ, तो यहाँ अगर हम देखते हैं स्टेटमेंट और क्वेश्चन वर्ड ऑर्डर, तो डायरेक्ट क्वेश्चन था, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन में जो वर्ड ऑर्डर है यूजुअली ना सब्जेक्ट जैसे वाज ही इस तरीके से यूज किया जाता, लेकिन अगर आप देखोगे इनडायरेक्ट क्वेश्चंस है या स्टेटमेंट्स है, वर्ड ऑर्डर ये किसको सब्जेक्ट करता है, है ना, यहाँ पर सब्जेक्ट वर्ब कैसा रहेगा, ही वॉज ना। तो फ्रेज यहाँ पर जैसे यहाँ ना जो फ्रेज हो रहा है हु ही वॉज, ये कैसा है, ये पार्ट है एक इनडायरेक्ट क्वेश्चन का, या एक अगर हम इसको देखें कैसे है, रिपोर्टेड स्पीच, स्पीच है या स्टेटमेंट है। क्यों, देखो ना रिपोर्ट कर रहा है ना, he finally told us who he was, तो ये क्या है, ये कहीं ना कहीं सब्जेक्ट वर्ब ऑर्डर को फॉलो करेगा। और यहाँ पे जो वर्ब टेंस कंसिस्टेंसी की जब हम बात करते हैं, जो ऑप्शन है वॉज ही है ना, और एक एंड हैव बीन, तो यहाँ पर ये इनकरेक्ट क्यों हो रहे हैं बाकी, है ना, क्योंकि जैसे अगर आप देखोगे ना जो वर्ड ऑर्डर है, वर्ड ऑर्डर में भी डिफरेंस आ रहा है, टेंस में भी डिफरेंस। जो वॉज ही है ना, was he is a question, ये क्या है क्वेश्चन ऑर्डर, और हैव ही बीन ये सिर्फ एक क्वेश्चन ही नहीं, लेकिन क्या है वही ना ग्रामेटिकली भी इनकरेक्ट है। दूसरा हमारा जो कंटेक्स्ट अगर हम देखें, इस कॉन्टेक्स्ट में क्या ये सही लग रहा है हमारा, क्या पास्ट सिंपल टेंस वॉज, पास्ट सिंपल टेंस यहाँ पर ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा क्योंकि पास्ट टेंस वहां पर चल रहा है, टोल्ड, ठीक है ना। तो टोल्ड के साथ अगर हम देखेंगे, ठीक है, तो ये साथ में चलेंगे। कॉन्टेक्चुअली अगर हम देखेंगे ये क्या डिस्क्राइब कर रहा है, पास्ट इवेंट को डिस्क्राइब कर रहा है, ठीक है। ये क्या रिवील कर रहा है, किसी की आइडेंटिटी, ठीक है, अपनी आइडेंटिटी बता रहा है उस समय पे, तो हु ही वॉज ये करेक्टली कन्वे कर रहा है इंफॉर्मेशन को, किसमें, पास्ट टेंस में। तो करेक्ट कंप्लीशन अगर देंगे, he finally told us who he was, ठीक है। तो ये करेक्ट स्ट्रक्चर और जो हम टेंस की बात करते हैं उसमें चल रहा है, किस की चीज के लिए, एक इनडायरेक्ट स्टेटमेंट की। नेक्स्ट हम देखते हैं, yesterday when I met Shyam he said I had a nice time yesterday, ठीक है। I said but I didn't, haven't, do, ठीक है, ये तीन ऑप्शंस हमारे पास। हम कौन सी ऑप्शन यूज करेंगे, didn't, but I didn't. Yesterday when I met Shyam he said I had a nice time yesterday but I said but I didn't, ठीक है ना। तो इसमें क्या है, इंसान ने, उसने कहा है कि पर मेरा तो नहीं हुआ, दूसरा कह रहा है मेरा टाइम अच्छा रहा, बट इसने कहा पर मेरा तो नहीं। देखो पहली चीज इसको में जो हमारे को समझने की है, कॉन्टेक्चुअल टाइम फ्रेम, जितनी भी कन्वर्सेशन हो रही है कैसे हो रही है, प्रेजेंट में हो रही है कि पास्ट में हो रही है, पास्ट में चल रही है, ठीक है। उसको नाइस टाइम की बात कब कही उसने, येस्टरडे, ठीक है। और येस्टरडे कब है, जब वो बोल रहा था। स्पीकिंग टाइम भी कब है, येस्टरडे। और उसका रिस्पॉन्स क्या होगा, जो रिस्पॉन्स आया उसका बट I didn't, वो कब हुआ, वो भी उसी टाइम फ्रेम में हुआ था, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर आप वर्ब टेंस कंसिस्टेंसी को देखो तो शाम की स्टेटमेंट और जो सिचुएशन है ये पास्ट में हो रही है, और जो रिस्पॉन्स है वो भी पास्ट टेंस में होगा। तो डिडंट है ना, डिडंट किसका पास्ट टेंस है, डोंट है ना, तो यहाँ पर इसलिए अप्रोप्रिएट रहेगा। बाकी जैसे नेगेटिव फॉर्म की हम बात कर रहे हैं पास्ट टेंस में, डिडंट है ना, ये किसका अगर हम देखें ना छोटा करके किसको कहा जाता है कॉन्ट्रैक्शन, डिड नॉट, है ना, स्टैंडर्ड वे है नेगेटिव बात को कहने का पास्ट टेंस में, ठीक है। बाकी और ऑप्शंस को अगर हम देखें, हैवंट, हैव नॉट, है ना, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है तो सूटेबल नहीं रहेगा पास्ट जो येस्टरडे है। जो डू शब्द है ये क्या है, प्रेजेंट टेंस में है, ठीक है, और ये नेगेटिव स्टेटमेंट क्या दे रहा है, नहीं, क्योंकि वो क्या बट आई डिडंट, तो डू नहीं होगा। उसके अलावा अगर हम कंप्लीटनेस देखें तो जो रिस्पॉन्स है बट आई डिडंट, ये शॉर्टेंड फॉर्म है ये कहने की कि मेरा टाइम अच्छा नहीं रहा, ठीक है। तो इसीलिए हम ये देखेंगे ना, तो इसको हम समझ रहे हैं उस कॉन्टेक्स्ट में। तो करेक्ट सेंटेंस क्या है, yesterday what I when I met Shyam he said I had a nice time yesterday. पिछले उसमें बात करें, पास्ट में बात करें, I said but I didn't, तो ये प्रॉपरली अलाइन कर रहा है किस चीज से, हमारे पास्ट टेंस से, नेगेटिव फॉर्म जो हमें चाहिए। तो ये दोनों चीजें इस कॉन्टेक्स्ट में आ रही है। नेक्स्ट देखते हैं, If Lenny worked really hard she would get, है ना, she would get, will get, would have got a better rank. तो इनमें से तीन में से ऑप्शन देखना है, ठीक है। तो क्या आंसर होगा? She would get. If Lenny worked really hard she would get a better rank. यहां पर भी वही कंडीशनल स्ट्रक्चर्स की अगर हम बात करें, जो सेंटेंस स्ट्रक्चर है ये कैसा कंडीशन, देखो पहले हमने हाइपोथेटिकल वाले में क्या कहा था, थर्ड कंडीशनल। अब हम क्या यहाँ क्या बात कर रहे हैं, ये सेकंड कंडीशनल है, है ना। तो यहाँ पर सेकंड कंडीशनल क्यों यूज हो रहा है? कोई हाइपोथेटिकल जो सिचुएशन या थिंग है जो अनलाइकली है होने के लिए, ठीक है, जो नहीं हो सकती। सेकंड कंडीशनल जो होता है कब यूज हो रहा है, कैसे यूज हो रहा है, अगर आप इसको देखोगे ना, ये पास्ट सिंपल टेंस यूज करता है। इफ, इफ लेनी वर्कड, है ना, वुड, इसमें जो बेस वर्ब है वुड गेट हो जाएगा, ठीक है ना, मेन क्लॉज के अंदर। तो साथ में अगर आप टेंस को मैच करोगे तो सेकंड कंडीशनल है, है ना, टेंथ जो टेंस जो दोनों पार्ट्स में रहेगा कैसा, वो साथ में मैच करना चाहिए ना जो ऑलरेडी वहां पर होगा। जैसे यहाँ पर इफ क्लॉज है, ये किसमें है, पास्ट सिंपल में, है ना, तो वर्कड मेन पास्ट सिंपल चलेगा ना, तो वर्कड के साथ चलेगा। मेन क्लॉज यहां पर क्या रहेगा, वुड फॉलोड बाय जो बेस फॉर्म है गेट। हाइपोथेटिकल सिचुएशन की जब हम बात कर रहे होते हैं तो जो वुड गेट है, वुड गेट क्या है, क्या वुड गेट एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन दिखाता है? ये सजेस्ट करता है ना कि एक बेटर रैंक पॉसिबल है अगर जो कंडीशन है बहुत ना सच में हार्ड वर्क किया होता तो वो हाइपोथेटिकल सिचुएशन पूरी हो सकती थी। बाकी ऑप्शंस को अगर हम देखें, विल गेट है ना, ये क्यों अप्रोप्रिएट नहीं है, ये फर्स्ट कंडीशनल की बात करती है। फर्स्ट कंडीशनल किसको रेफर करता है, है ना, जो मतलब लाइकली या पॉसिबल है फ्यूचर इवेंट में, वो हाइपोथेटिकल नहीं होगा। फर्स्ट कंडीशनल में हाइपोथेटिकल बात नहीं होती, ठीक है। जो हम वुड हैव गॉट की बात करते हैं ये थर्ड कंडीशनल स्ट्रक्चर में आता है। तो ये किस चीज के लिए होता है, ये इम्पॉसिबल सिचुएशंस के लिए होता है, ठीक है। तो कंडीशन यहाँ पर क्या है, जो पास्ट में हो चुकी है उसको अब चेंज नहीं किया जा सकता। इसीलिए जो करेक्ट कंप्लीशन की हम बात करें सेंटेंस की क्या है, if Lenny worked really hard she would have, है ना, गॉट अ बेटर रैंक। ये हाइपोथेटिकल सिचुएशन ना, she would get a better rank, ये क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है, एक हाइपोथेटिकल सिनेरियो और एक पोटेंशियल आउटकम कि ऐसा हो सकता था उस सिनेरियो के अंदर। Next question, we had to call a taxi as our car break down, है ना, ब्रैकेट में ब्रेक लिखा है और क्या कहा है, use the right form of the verb, है ना, गिवन वर्ब, जो वर्ब दिया है उसकी सही फॉर्म हमने यूज करनी है। किसकी फॉर्म सही यूज करनी है, ब्रेक की, ठीक है। तो यहां पर करेक्ट फॉर्म हमारी ब्रेक की क्या होगी, ब्रोक, ठीक है। करेक्ट सेंटेंस क्या होगा, we had to call a taxi as our car broke down.
तो एक पास्ट टेंस की रिक्वायरमेंट है, क्यों? जो सेंटेंस है ये पास्ट टेंस में है, हैड टू कॉल, ठीक है। तो वर्ब जो डिस्क्राइब कर रहा है ये सब किसमें होंगे? पास्ट टेंस में, सब कुछ पास्ट में हो रहा है, ठीक है। वर्ब फॉर्म अगर हम समझने की कोशिश करें जैसे ब्रेक की ना, तो पास्ट टेंस ब्रेक की क्या है? ब्रोक, ठीक है ना। और कॉन्टेक्चुअली अगर आप देखोगे तो यहाँ पर फ्रेज ब्रोक डाउन, ये कॉमन वे एक्सप्रेस को, मतलब गाड़ी के खराब होने को हम ऐसा बोलते हैं कि काम करना बंद कर गई, तो ब्रोक डाउन, कोई भी मैकेनिकल फे-, फेलियर आया, कुछ भी हुआ जिस वजह से नहीं काम कर रही गाड़ी। दूसरा हमको टाइम सीक्वेंस देखना है, ठीक है। तो सीक्वेंस पहले गाड़ी ब्रेक डाउन हुई जिसकी वजह से हमने टैक्सी बुलाई, ठीक है, इसीलिए पास्ट सिंपल टेंस जो करेक्टली डिस्क्राइब कर रहा है उस सीक्वेंस को हम ब्रोक शब्द यूज करेंगे। और बाकी ऑप्शंस देखें, ठीक है, एक हमारा ब्रेक है, ब्रेकिंग, ब्रोकन और ब्रेक्स, ये सूटेबल नहीं है। ब्रेकिंग क्या इंप्लाई करता है कि अभी भी टूट ही रहा है, ठीक है ना। ब्रेकिंग अगर हम ब्रोकन, ये part past participle, past participle में होता है, है ना। ये अगर हम देखेंगे ब्रोकन जैसे हम बात करते हैं परफेक्ट टेंस के लिए भी यूज किया जाता है, ठीक है, एडजेक्टिव। और जैसे ब्रेक्स है प्रेजेंट सिंपल टेंस में है, तो ये जितने भी है जो हमारे पास्ट का नैरेटिव है उसके साथ नहीं जुड़ रहे हैं, ठीक है। इसीलिए we had to call a taxi when our car broke down. तो यहाँ पर जो ब्रोक है ये पास्ट को भी रिप्रेजेंट करता है, एक्शन कंप्लीट हो गया ये भी रिप्रेजेंट करता है, और ये की सिचुएशन है एक पहले कुछ हुआ फिर उसके बाद दूसरी चीज हुई, तो कार है ना ये कंप्लीट उस एक्शन को भी समझा रहा है। नेक्स्ट है I will not, I will not allow you to go so long as unless provided you tell the purpose. तो यहां पर तीनों में से सही ऑप्शन चूज करनी है, ठीक है। तो यहां पर क्या रहेगा करेक्ट हमारी ऑप्शन अनलेस, जब तक आप मुझे नहीं, I will not allow you to go unless you tell the purpose. तो पहला इसमें अगर हम कंडीशनल मीनिंग को समझने की कोशिश करें, सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है, ये कंडीशन है कि किसी को हमने अलाउ करना है जाने के लिए, अनलेस क्यों यूज किया जा रहा है, उस कंडीशन को इंट्रोड्यूस करने के लिए कि वो सिचुएशन अगर पूरी हो जाती है तो ही होगा, तो मेन क्लॉज है वो, ठीक है, अदरवाइज है ना it will not allow to go, नहीं मानेंगे, मतलब ये चीज मतलब आपने जाना है वो अलाउ नहीं होगा। ये क्या इंप्लाई करता है कि जो एक्शन है कि जाना है ना, ये कब होगा है ना, अगर जो नेसेसरी कंडीशन है वो पूरी होती है। नेसेसरी कंडीशन क्या है, कि पर्पस को बताओ कि क्यों जाना चाहते हो। यहाँ पे एक नेगेटिव कनोटेशन लगा है, अनलेस कब यूज होता है, जब नेगेटिव मेन क्लॉज होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर मेन क्लॉज क्या है, आई विल नॉट अलाउ, ये क्या सजेस्ट करता है कि निगेशन, ठीक है। तो इस कंडीशन में है ना, निगेशन को रिवर्स किया जाएगा इस कंडीशन में। इसके अलावा सो लॉन्ग एज अगर हम देख रहे हैं, सो लॉन्ग एज और प्रोवाइडेड, ये कैसे है, ये पॉजिटिव कंडीशंस है कि मेन एक्शन अगर होता है तो कंडीशन फुलफिल होगी। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, अप्रोप्रिएट क्यों नहीं है, क्योंकि जो हमारा सेंटेंस है इसमें नेगेटिव कनोटेशन दी हुई थी, ठीक है। तो सो लॉन्ग एज और प्रोवाइडेड है, ये क्या इंप्लाई कर रहा है, आप अलाउड हो अगर ये कंडीशंस मीट होती है। बट जो अनलेस है, अनलेस क्या कन्वे करता है कि मिनिमम इस कंडीशन को मीट करना जरूरी है। अगर आप इसको मीट नहीं करते हो तो मतलब उसके बाद कंसिडरेशन होगी, ठीक है ना, यस उसके बाद होगी, पहले ये तो करना ही पड़ेगा। तो कॉन्टेक्चुअली अगर आप देखोगे अनलेस क्या प्रोवाइड कर रहा है, क्लियर अल्टीमेटम दे रहा है, ठीक है। तो परमिशन की जो डिपेंडेंस है वो किस चीज पे है, पर्पस पहले बताना पड़ेगा, पर्पस पहले बताएँगे तो ही ये कंडीशन फुलफिल होगी, ठीक है। तो ये थी। तो यहाँ sentence I will not allow you to go unless you tell the purpose, ये करेक्ट कंस्ट्रक्शन है क्योंकि एक कंडीशन है, है ना, जिसको पूरा करना जरूरी है, और दूसरा इसमें जो नेगेटिव आउटकम है, ठीक है, उसको चेंज करना। He made several excuses but I could clearly see him through through off, इसमें राइट ऑप्शन है। तो राइट ऑप्शन क्या होगी, I could clearly see through him, ठीक है, I could clearly see through him, क्योंकि I had he made several excuses but I could clearly see through him. तो वही है, एक फ्रेज की यूजेज है, है ना, करेक्ट फ्रेज कॉन्टेक्स्ट में। इस सी थ्रू समवन ये क्या होता है, इडियम, इसका मतलब कि इंसान मैं उसके थ्रू देख पाया, मतलब उसकी जो सच्ची इंटेंशन थी वो क्या चाहता था उसको मैं समझ पाया या समझ सकता था, ठीक है। सी थ्रू इस तरीके से हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि अगर कोई इंसान डिसीव कर रहा हो, है ना, तो उस टाइम पर ये कि मैं परसीव कर पाया इस बात को कि रियलिटी कि बोल तो ऐसा रहा था बट वो फेस के पीछे सच में क्या था, ठीक है, उस चीज को समझना, वो उसको हम सी थ्रू शब्द यूज करते हैं। इसके अलावा अगर आप देखोगे कि वर्ब की अप्रोप्रिएटनेस, थ्रो, है ना, इसका मतलब क्या है, किसी को प्रोपेल करना, ठीक, किसी को फोर्स करना, है ना, कि जब हम किसी को फोर्स कर रहे हैं थ्रू दी एयर, एक मूवमेंट है आर्म की या हैंड की, अगर आप हाथ हिला रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम इस चीज को देखें, वो चीज थ्रो वाला जो शब्द था, ऐसा होता है ना कि ये या ये इस तरीके का, तो यहाँ इस कॉन्टेक्स्ट में फिट नहीं कर रहा है। अगर हम ऑफ की बात करें, जो प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन रहेगी तो ये रिलेशनशिप दिखाता है एक पार्ट का दूसरे होल के साथ, यहाँ पर वो मतलब नहीं बना पा रहा है। अगर आप कॉन्टेक्चुअली अंडरस्टैंड करोगे तो ये क्या सिचुएशन बता रहा है कि कोई इंसान एक्सक्यूज बना रहा था और स्पीकर जो है वो उसको मतलब ही कुड सी थ्रू, उसकी इंटेंशन से उसके डिसेप्शन को वो सी थ्रू कर पा रहा था, तो अंडरस्टैंड कर रहा था कि सच में स्पीकर क्या चाह रहा है। इसीलिए he made self several excuses but I could clearly see through him. ठीक है, ये करेक्ट कंस्ट्रक्शन रहेगा। ये क्या है कि डिस्पाइट एक्सक्यूजेस वो बहुत बातें कर रहा है, जो हमारा स्पीकर है वो क्लियरली अंडरस्टैंड कर रहा है कि जो इंडिविजुअल है उसकी सच्ची इंटेंशन क्या है, सिंसियर है कि नहीं है वो अपने पर्सनल बिहेवियर। ठीक है, I haven't heard him, haven't heard from him since for to a long while, for है ना, तो यहाँ पर ये ना I have not heard from him, तो डैश डैश में हमने भरना है आंसर, तो क्या होगा फॉर, है ना, I haven't heard from him for a long while. तो फॉर अगर हम देखें इसकी यूजेज देखें इंग्लिश में, फॉर क्यों यूज किया जाता है, ये एक टाइम को है ना इंडिकेट करने के, एक पीरियड ऑफ टाइम को इंडिकेट करता है, एक ड्यूरेशन को दिखाता है। जब आप किसी के बारे में स्पेशली बात कर रहे हो, जब यहाँ पर लेंथ ऑफ टाइम की बात हो रही है कि जैसा ये लास्ट टाइम हुआ था उसके बाद, है ना, तो इसको अगर डिनोट करना हो, जैसे इस केस में फॉर अ लॉन्ग वाइल, ये क्या इंडिकेट करता है, जो ड्यूरेशन है टाइम की, ठीक है, तो उस समय से स्पीकर ने दूसरे के से नहीं सुनी है, ठीक है ना, he is not heard from him. तो यहाँ पहली चीज हम क्या, फॉर के यूजेज, फिर दूसरा टेंसेस, है ना, यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है, आई हैवंट हर्ड, तो फॉर कॉमनली यूज किया जाता है जब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के साथ हम यूज कर रहे हो, ठीक है, क्यों, एक डिस्क्राइब करने के लिए एक्शन को या सिचुएशन कि वो प्रेजेंट मतलब जो स्टार्ट हुई थी, नहीं पास्ट में स्टार्ट हुई थी और फिर वो प्रेजेंट तक कंटिन्यू कर रही है, ठीक है। इसके अलावा क्या ऑप्शन थी, सिंस। सिंस किस चीज के लिए रेफर होता है, सिंस में देखो एक स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम बड़ा क्लियरली इंडिकेट होता है, ठीक है, वहां से, है ना। तो यहाँ अगर आप देखोगे ये अप्रोप्रिएट क्या होता है, अगर कोई स्पेसिफिक स्टार्टिंग टाइम होता है, सिंस लास्ट ईयर उसने बात नहीं करी, तो सिंस वहां से हम शुरू करेंगे। टू की हम बात करेंगे, है ना, टू क्यों नहीं यूज किया जा रहा है इस कॉन्टेक्स्ट में, जनरली टू एक डायरेक्शन को दिखाता है या ए रेंज को दिखाता है, एक पॉइंट को दिखाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर वो, वो चीज नहीं है।
एक जो टाइम फ्रेम का जो एक्सप्रेशन है वो यहाँ पर फुलफिल नहीं हो रहा है, इसीलिए I haven't heard from him for a long time while, ठीक है, इज ये करेक्ट हमारा कंस्ट्रक्शन रहेगा। ये क्या दिखा रहा है कि एक लंबे टाइम से, एक लंबे ड्यूरेशन से, है ना, स्पीकर ने उनसे नहीं सुना है कोई बात, ठीक है, तो एक गैप है यहाँ पर बात में। तो इस क्वेश्चन में क्या था कि इंस्ट्रक्शंस दी हुई थी, हमको उसको आंसर करना था। इसमें फिर फिल इन द ब्लैंक्स है, तो यहाँ पर कंप्लीट करना है सेंटेंस को। Kunal is never on time dash, है ना, क्वेश्चन टैग है ये, तो डैश में, तो यहाँ पर जो फ्रेज है, तो यहाँ पर हम क्या करें, करेक्ट फ्रेज है इज ही, है ना, इज ही, क्योंकि प्रश्न चिन्ह है ना। Kunal is never on time is he, क्योंकि लास्ट में क्या था, क्वेश्चन टैग लगा हुआ है। जब हम क्वेश्चन टैग्स कर रहे होते हैं, बना रहे होते हैं, तो वहां पर अगर उसको फॉर्म करते हुए, जैसे क्वेश्चन टैग है क्या, एक छोटा क्वेश्चन है ना, तो एक स्टेटमेंट है, उस स्टेटमेंट के एंड में एक क्वेश्चन होता है। क्वेश्चन टैग किसके लिए होता है, हम दूसरे इंसान से क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं, है ना। ये पढ़ना बहुत जरूरी था, पढ़ा था कि नहीं, क्या लास्ट में मतलब वो कंफर्मेशन चाह रहे हैं ना आपसे, इसलिए पूछ रहे हैं। तो क्वेश्चन टैग इसलिए यूज किया जाता है कंफर्मेशन के लिए। और ये यूजुअली कैसा होता है, जो ये नॉर्मली अपोजिट होता है उस फॉर्म में जिसमें स्टेटमेंट या सेंटेंस बना होता है, ठीक है। अगर स्टेट मतलब सेंटेंस पॉजिटिव है, बात पॉजिटिव कर रहे हैं तो टैग कैसा होगा, नेगेटिव होगा। अगर स्टेटमेंट नेगेटिव होगी तो फिर टैग कैसा होगा, वो पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो नेगेटिव स्टेटमेंट पॉजिटिव टैग, यहाँ पर Kunal is never on time, ये कैसा है, नेगेटिव स्टेटमेंट है। क्यों, नेवर, कभी भी टाइम पे नहीं होता। तो क्वेश्चन टैग कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। बाकी जो वर्ब और प्रोनाउन है क्वेश्चन टैग में, तो वर्ब यहाँ पर क्वेश्चन टैग को इसकी, इसको मैच करना पड़ेगा, जो स्टेटमेंट की ऑक्सिलरी वर्ब होगा उसके साथ मैच करना पड़ेगा। अगर कोई भी ऑक्सिलरी वर्ब नहीं है, ठीक है, तो टिपिकली हम क्या यूज करते हैं, टू बी, डू, ठीक है। तो यहाँ पर इसे इज यूज किया जा रहा है, तो ये मैच कर रहा है टेंस को सब्जेक्ट के, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रोनाउन है ही, वो रिप्लेस किसको कर रहा है, कुणाल को, ठीक है। तो क्वेश्चन टैग में इज ही, ही कौन है, कुणाल है। तो यहाँ पर जब आप चेक कर रहे हो कंफर्मेशन के लिए, तो जो यूज है क्वेश्चन टैग का इस सेंटेंस में, वो क्या सर्व कर रहा है, ये कंफर्मेशन के लिए कि कुणाल टाइम पे था कि नहीं, नहीं था यहाँ पर, नॉट बीइंग ऑन टाइम, तो Kunal is never on time, ये नेगेटिव स्टेटमेंट है। और फिर हमारा इज ही, तो इज ही हमारा क्वेश्चन टैग रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन टैग्स हम कर रहे हैं नेगेटिव स्ट्रक्चर के साथ पॉजिटिव टैग। फिर next, the streets are dark and dangerous, there dash any street lights comma and I dash any watchman, ठीक है। तो दो जगह पर डैश की बात हुई है, तो यहाँ क्या हम लिखेंगे कंप्लीट करने के लिए, ये स्टेटमेंट किसने कही है, सिमरन, है ना।
ठीक है, तो सेंटेंस को अगर हम कंप्लीट करना चाहें, यहाँ सिमरन ने जो बात कही है उसके लिए हमें कुछ, है ना, ये अप्रोप्रिएट वर्ब फॉर्म्स को चूज करना पड़ेगा जो इस सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट में फिट हो। कॉन्टेक्स्ट क्या है, सिमरन क्या डिस्क्राइब कर रही है, एक सिचुएशन कि स्ट्रीट कैसी है, स्ट्रीट डार्क है और डेंजरस है। तो कॉन्टेक्स्ट क्या सजेस्ट करता है कि कोई चीज नहीं है। क्या चीज नहीं है? स्ट्रीट लाइट नहीं है, वॉचमैन नहीं है। ठीक है, इसलिए वो सिचुएशन डेंजरस हो गई है। तो ये कॉन्टेक्स्ट क्या है कि कोई चीज नहीं है। तो पहला ब्लैंक अगर हम देखेंगे सेंटेंस स्ट्रक्चर में, there dash any street light, तो क्या ये इंडिकेट कर रहा है कोई वर्ब को फॉर्म से फिल करना है हमने जो क्या दिखाता है, नहीं है, लैक कर रहा है। तो इंग्लिश में जब आप बात कर रहे हो तो एब्सेंस, तो वहां पर क्या है, जैसे यहाँ पर देयर इज नॉट या देयर आर नॉट, इज और आर किस पे डिपेंड करेगा, सिंगुलर है कि प्लूरल है। ठीक है, तो स्ट्रीट लाइट्स क्या है, ये प्लूरल है, तो हमारा करेक्ट फॉर्म क्या होगा, आर नॉट. ठीक है, आरंट इसका एक कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है, तो आर नॉट भी कर सकते हैं या आरंट भी कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा ब्लैंक क्या है, तो आई डैश एनी वॉचमैन। यहां पर भी जो वर्ब है ये क्या इनकाउंटर कर रहा, क्या दिखा रहा है, ये सजेस्ट कर रहा है कि उसने किसी को नहीं देखा या इनकाउंटर नहीं किया। क्या एक नेगेटिव फॉर्म है यहाँ पर, स्पीकर की इनेबिलिटी है कि उसको कोई वॉचमैन नहीं मिला, है ना। तो जो हमारा वर्ब है सी, क्या ये अप्रोप्रिएट है, है ना, अप्रोप्रिएट है सी की दिखा नहीं, बट वही है कि कैसा होना चाहिए, वो नेगेटिव फॉर्म होनी चाहिए, है ना, कि एब्सेंस शो करे। तो यहाँ सेंटेंस में क्या है और सेंटेंस कैसा है, प्रेजेंट टेंस में। ठीक है, तो ये नेगेटिव फॉर्म में जब इसको लेंगे आई डू नॉट सी, ना डू नॉट सी को अगर छोटा लिखना है तो क्या होगा, डोंट, डिडंट या डोंट सी। ठीक है, तो the streets are dark and dangerous, there aren't any street lights and I don't see any watchman. ठीक है, ये हमारा सेंटेंस रहेगा। जो नेगेटिव कनोटेशन पॉजिटिव कनोटेशन का भी ध्यान रखना होता है जो हम कॉन्टेक्स्ट की बात करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आदर्श ने क्या कहा, you played hockey pretty well today, हमने भाई हॉकी बड़ा अच्छा खेला। आजाद क्या कह रहा है, I never use to dash hockey in school days but now dash interesting. I never use to, school days में नहीं हॉकी खेलता था, अब मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो यहाँ कंप्लीट करने के लिए आजाद ने जो कहा है, हमको क्या एक वर्ब फॉर्म लेनी है जो यहाँ पर इस कॉन्टेक्स्ट को फिट हो। पहला ब्लैंक क्या है, आई नेवर यूज टू, ये क्या इंडिकेट करता है कि पास्ट में, और कैसा है, हैबिचुअल एक्शंस, हैबिचुअल एक्शन की बात हो रही है कि नेवर यूज टू, है ना। तो यहाँ पर आपका जो आजाद है ये क्या कह रहा है कि मैं पास्ट में रेगुलरली हॉकी नहीं खेलता था। तो ये क्यों? क्योंकि सेंटेंस का के बारे में, हॉकी के बारे में यूज टू है ना। ये ऑलरेडी हमको क्या प्रोवाइड कर रहा है कि पास्ट टेंस का कॉन्टेक्स्ट है, यूज्ड टू पास्ट टेंस है ना, तो वर्ब कैसा होना चाहिए? वर्ब इस पर बेस्ड होना चाहिए, पास्ट टेंस पे बेस्ड होना चाहिए। तो यहाँ पर जो करेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होगा, यहाँ पर ये प्ले है ना, पहले उसमें प्ले शब्द है ना क्योंकि नहीं खेलता था, तो I never use to play hockey in school days, ठीक है ना, क्योंकि हम पास्ट को कर रहे हैं, स्कूल डेज में हॉकी नहीं खेलता था, है ना। दूसरा ब्लैंक हमारा क्या है, तो I never use to play hockey. Next हम देख रहे हैं in school days. The second part है बट नाउ डैश इंटरेस्टिंग। ये क्या है, क्या दिखा रहा है कि हॉकी के बारे में इंसान की जो सोच थी क्या वो बदल गई है, परसेप्शन बदल गई है। तो जब हमको ये शो करना है कि करंट परसेप्शन कैसी है, पॉजिटिव है, तो इट इज जो फ्रेज रहेगा ना, वो कॉन्ट्रैक्टिव फॉर्म क्या होता है, इट्स, है ना। और ये क्या, ये एक चेंज दिखाने की कोशिश भी हमको करनी है, क्योंकि अब क्या है, अब वो इंटरेस्ट आ चुका है उसका इसमें, ठीक है। तो एडजेक्टिव जो इंटरेस्टिंग है ये ऑलरेडी इन्होंने प्रोवाइड कर दिया गया है, है ना। तो यहाँ पर बट नाउ इट्स इंटरेस्टिंग, ठीक है। तो करेक्ट कंप्लीशन हमारी कैसे रहेगी, Azad I never use to play hockey in school days but now it's interesting, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, आजाद का एक पास्ट का डिसइंटरेस्ट हॉकी में जो था, अब वो प्रेजेंट में इंटरेस्ट में कन्वर्ट हो चुका है, अब उसको ये इंटरेस्टिंग लगता है। Jimmy, I forgot my sister's birthday, है ना, full stop, I felt really dash so I, ठीक है। ये सेंटेंस जो हमारा जिमी का है, हमको यहाँ पर क्रोनोलॉजी देखनी है, ठीक है, और शब्द चूज करने हैं जो जिसे हम देखेंगे ना कि इमोशनली इस कॉन्टेक्स्ट में फिट कर रहे हैं। क्यों? जिमी ने क्या कर दिया है, बहन का बर्थडे भूल गया है, ठीक है। तो पहला जो ब्लैंक रहेगा वो क्या डिस्क्राइब करेगा, देखो उस पहले ब्लैंक में क्या है, Jimmy I forgot my sister's birthday I feel really. तो इसकी फीलिंग क्या है, फीलिंग बतानी है पहले में, तो वो डिस्क्राइब करनी है। क्यों, एक इंपॉर्टेंट ओकेजन है, वो भूल गया बर्थडे का, तो उसको कैसा लग रहा है, बुरा लग रहा है, ठीक है। तो कॉमन इमोशन क्या होता है, खराब लगना, गिल्ट होना, रिमोर्स होना। तो उसमें क्या हम कहेंगे, एडजेक्टिव कौन सा यूज किया जाता है, गिल्टी या बैड, ठीक है। तो यहाँ पर वही गिल्टी मतलब कॉन्टेक्चुअली बेटर लग रहा है कि स्पेसिफिक है ना कि उसने कुछ गलत किया है भूलने की वजह से। तो गिल्टी हम कर सकते हैं इसमें, या बैड भी कर सकते हैं, आई फील फेल्ट बैड या गिल्टी, गिल्टी बेटर है। फिर सेकंड क्या है कि उसने कोई एक्शन लिया, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट में सो आई, ये क्या कर रहा है, इसलिए मैंने, क्योंकि मैं गिल्टी फील कर रहा था इसलिए मैंने क्या किया। अब कोई एक्शन बताना पड़ेगा, कॉमन एक्शंस क्या हो सकते हैं, ठीक है। सॉरी मांगी, ठीक है, तो ये क्या है, अपोलोजाइज टू हर, या और क्या कर सकते हैं, उसके लिए गिफ्ट ले लिया, इनमें से कोई भी बात हो सकती है। कंटेक्स्ट पूरा करना है ना, तो यहाँ पर जो अटेम्प्ट है, तो यहाँ पर फॉरगेट करने के लिए, तो I forgot my sister's birthday, I really felt guilty या bad, so I apologise to her, माफी मांगी, या फिर I bought her a gift, ठीक है। दोनों चीजें इसमें आंसर की जा सकती है। और इससे, और कहीं ना कहीं इससे क्या हो रहा है, ये सेंस है रिग्रेट की, और दूसरा उसने उसके लिए क्या किया, ये दोनों चीजें इसमें आंसर हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Charu where dash born, question पूछ रही है। फिर Udit in Surat, my parents dash there those days, ठीक है। तो यहाँ पर चारू की बातों को अगर हमने फुलफिल करना है, ठीक है, तो उसने जो बात और उदित ने कही है, तो वर्ब फॉर्म्स हमको लेनी पड़ेगी, जो क्वेश्चंस यहाँ पर रहेंगे, बर्थ प्लेस और पेरेंट्स की लोकेशन के बारे में दो बातें हुई है। तो पहला क्या है चारू का क्वेश्चन है ना, ये क्या है कि उदित का प्लेस ऑफ बर्थ, ठीक है। तो ये जो प्लेस ऑफ बर्थ है ये कैसा इवेंट है, पास्ट का इवेंट है, पास्ट में हुआ ना जो जन्म हुआ। तो इंग्लिश में अगर आप देखोगे तो कोई प्लेस ऑफ बर्थ है, टिपिकली इसमें वर यूज किया जाता है। जैसे क्वेश्चन है, उदित से क्वेश्चन पूछा जा रहा है सिंगुलर पर्सन से, तो वेयर वर यू, ये प्रश्न रहेगा, वेयर वर यू बॉर्न। तो कंप्लीट क्वेश्चन क्या है, है ना, वेयर वर यू बॉर्न। दूसरा उदित का आंसर क्या था, उदित ये बता, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है पेरेंट्स के बारे में, है ना, कि जिस टाइम पर मेरा जन्म हुआ उस टाइम पर, है ना, पेरेंट्स की लोकेशन। तो यहाँ पर जो फ्रेज है दोज डेज, दोज डेज किसको रेफर करता है, पास्ट टाइम के पीरियड को, ठीक है। तो करेक्ट फॉर्म यहाँ पर जो डिस्क्राइब करे पेरेंट्स के स्टेट या उनके एक्शन या कहाँ पर है, तो उसमें क्या होगा, वर। तो my parents were there those days, ठीक है, तो वर देयर इसलिए लगेगा। तो पहला ना, वेयर वर यू बॉर्न, है ना, Udit in Surat, full stop, my parents were there those days, ठीक है जी। तो कंप्लीशन में एक्यूरेटली फिट कर रहा है हमारा कॉन्टेक्स्ट बर्थ प्लेस का और जो सिचुएशन पेरेंट्स की क्या थी उस समय पर, ठीक है।
नेक्स्ट, सिनोनिम एंटोनिम। देखो सिनोनिम हर एक शब्द का एक मीनिंग होता है, तो फिर एग्जैक्टली इतने सारे शब्द यूज क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कॉन्टेक्चुअली हर शब्द का एक मीनिंग होता है, ठीक है। सिनोनिम का ठीक है मोटा मोटा वही मतलब है, लेकिन एक सिचुएशन में कुछ उसका अलग मीनिंग होता है, इसलिए ऐसे ना अलग अलग कॉन्टेक्चुअली सिमिलर मीनिंग के शब्दों को एक साथ रख के सिनोनिम बोल देते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे सिनोनिम्स पूछे हैं, प्रिटेंड। प्रिटेंड क्या होता है, है ना, कि अगर कोई इंसान, है ना, कोशिश कर रहा हो समथिंग दैट इज एक्ट करने की कोशिश कि समथिंग ट्रू है, है ना, ना भी हो, वो प्रिटेंड करने की कोशिश कर रहा है। तो नॉर्मली इसको ऐसे देखा जाता है कि अगर आप डिसीव करने की कोशिश कर रहे हो किसी को, है ना, और for the sake of play अगर हम कहें, मजाक के लिए आप प्रिटेंड कर रहे हो, तो इसके सिनोनिम्स क्या क्या रहेंगे। एक हमारा फीन शब्द यूज करते हैं हम, ये क्या करता है, ये रिप्रेजेंट करता है जिसमें फिक्टिशियस, जिसने ये रिप्रेजेंट कर रहा है फिक्टिशियसली, या आप इन्वेंट कर रहे हो कोई स्टोरी या कोई एक्सक्यूज किसी को बताने के लिए, तो प्रिटेंड की तरह ही है। तो इसमें क्या होता है, अगर आप देखोगे तो इसमें एक्टिंग है, है ना, जो जेन्युइन नहीं है या रियल नहीं है। उसमें अगर हम इसको नॉर्मली देखते हैं, इसको किस कॉन्टेक्स्ट में होता है, कुछ एक फॉल्स अपीयरेंस बनाने की कोशिश, किसी के सामने एक फॉल्स इंप्रेशन क्रिएट करने की कोशिश, ठीक है, इसके लिए हम ये शब्द यूज करते हैं फीन। तो यहाँ प्रिटेंड सिमिलर है। फिर सिमुलेट, सिमुलेट नॉर्मली हम किस चीज के लिए यूज करते हैं, साइंटिफिक वर्ड है। अगर आप इमिटेट कर रहे हो अपीयरेंस या कैरेक्टर किसी चीज के साथ, नॉर्मली इस शब्द को टेक्निकल चीजों में देखा जाता है, है ना, कि इंजन की सिमुलेशन की जा रही है, साइंटिफिक कॉन्टेक्स्ट में रखा जाता है, ठीक है, कि एक सिमिलर टू, उसके सिमिलर उसमें कर रहे हैं। फिर इम्पर्सनेट, इम्पर्सनेट शब्द कि हम प्रिटेंड कर रहे हैं किसी और की तरह बनने के लिए, ठीक है, किस चीज के लिए कर रहे हैं इम्पर्सनेट, किसी जैसे वो प्राइम मिनिस्टर की तरह, है ना, प्राइम मिनिस्टर को इम्पर्सनेट करने की कोशिश करी, उसकी तरह से कपड़े पहन लिए, कुछ कर लिया, क्यों? एंटरटेनमेंट के लिए भी हो सकता है, फ्रॉड के लिए भी हो सकता है, ये थोड़ा ज्यादा स्पेसिफिक है, ठीक है। तो यहां पर भी यही फॉल्स अपीयरेंस है या कैरेक्टर है, ठीक है। फिर डिसेंबल, यहां पर क्या होता है, ये थोड़ी ज्यादा फॉर्मल टर्म है जिसमें आप अपनी जो ट्रू आइडेंटिटी है, ट्रू मोटिव्स है, ट्रू फीलिंग्स है, उनको छुपाते हो, ठीक है। तो डिसेंबलिंग जो है इसमें एक डिग्री ऑफ डिसेप्शन है, प्रिटेंड की तरह ही है, और एक एक्ट, एक्ट कैसा है, है ना, कि आप एक्शन कर रहे हो, दिखाने की कोशिश कर रहे हो। ये परफॉर्मेंस में भी हो सकता है कि आप प्ले में एक्ट कर रहे हो, एक तरीके से बिहेव कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ एक्ट, वन एक्ट प्ले भी हम बोलते हैं ना, तो यहाँ पर अगर एक्टिंग कर रहे हो, प्रिटेंड करने की कोशिश कर रहे हो, तो ये सब सिनोनिम्स है। <laughs> इन सब का कोर आइडिया क्या है कि प्रिटेंड करने की कोशिश, ठीक है, बस अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में है। जैसे आप फीन देखेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सीरियस कॉन्टेक्स्ट है, जैसे आप इलनेस दिखा रहे हो कि मैं बीमार था, ठीक है। जो सिमुलेट है, सिमुलेट थोड़ा टेक्निकल सिनेरियो में होता है, ठीक है, कि सिमुलेट कर रहे हो आप कंडीशंस को, कोई आप एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हो। नेक्स्ट शब्द देखते हैं हम, डिसबिलीव। डिसबिलीव का मतलब क्या होता है, है ना, विश्वास ना करना, फेथ नहीं करना, बिलीव नहीं करना, ठीक है, रिजेक्ट करना जो बिलीफ पे होगा। तो डाउट, डाउट एक कॉमन सिनोनिम है डिसबिलीव का। आप किसी चीज को डाउट कर रहे हो, आप अनसर्टेन हो, आप कन्विक्शन नहीं है, ठीक है, कहीं ना कहीं डाउट कैसा है, एक स्केप्टिसिज्म का लेवल होता है इसमें, ठीक है। आप क्वेश्चन कर रहे हो अगर किसी चीज को, किसी चीज की रिलायबिलिटी, उसके ट्रूथ को अगर आप क्वेश्चन कर रहे हो, ठीक है, अगर उसमें एक फॉर्म ऑफ स्केप्टिसिज्म है, तो यहाँ डाउट में हम बात करते हैं उस शब्द। फिर क्वेश्चन है, क्वेश्चन भी सिमिलर है डाउट की तरह ही, आप प्रश्न चिन्ह लगा रहे हो, आप अनसर्टेनिटी है, डिसबिलीफ है, और आप एक्टिवली उसके ऊपर क्वेश्चन पूछ रहे हो। ठीक है, क्वेश्चन कैसे होता है, एक्टिवली आप इंफॉर्मेशन या क्लैरिफिकेशन अगर डिमांड करते हो, ठीक है, तो यहाँ क्वेश्चनिंग। फिर स्केप्टिसिज्म, ठीक है, स्केप्टिसिज्म में हम क्या कर रहे हैं कि हम डाउट कर रहे होते हैं कि वो चीज ट्रूथ भी है या नहीं है। स्केप्टिसिज्म ना एक सोचने का तरीका, एक एटीट्यूड है ना, कि आपका एटीट्यूड कि आप डाउट करते हो ट्रूथ को, ठीक है, आप कि, किसी ने कोई स्टेटमेंट बोली तो उसको क्वेश्चन करना, उसकी ऑथेंटिसिटी देखना कि भाई ऑथेंटिक भी है या नहीं है, इन चीजों को क्वेश्चन करना, वो स्केप्टिसिज्म में आता है। फिर मिसट्रस्ट, मिसट्रस्ट का क्या मतलब है कि आपको कॉन्फिडेंस नहीं है किसी चीज पे या किसी इंसान पे, ये डिसबिलीफ से ही रिलेट करता है, बट यहाँ पर एक ट्रस्ट वाला कॉन्सेप्ट चलता है कि लैक ऑफ ट्रस्ट है, रिलायबिलिटी, आप उस पे है ना ट्रस्ट नहीं कर रहे हो कि ट्रूथ पे रिलाय, कि वो ट्रूथ रिलायबल नहीं है। फिर रिजेक्ट, अगर आप रिजेक्ट कह रहे हो तो यहाँ क्या है कि आप रिफ्यूज कर रहे हो उस चीज को मानने से। स्ट्रॉन्गर टर्म में एक डिसबिलीव का एक स्ट्रॉन्गर टर्म है कि मैं इस आइडिया को खारिज करता हूँ, रिजेक्ट करता हूँ। आप एक्टिवली डिसमिस कर रहे हो, रिफ्यूज कर रहे हो उस कॉन्सेप्ट को, उस क्लेम को। तो जो ये सिनोनिम्स है, ये कनेक्ट कर रहे हैं आइडिया से कि आप किसी चीज को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, लेकिन अलग-अलग टर्म्स में है, जैसे डाउट है, क्वेश्चन है, तो ये एक ओपन एंडेड सा रहेगा या अनसर्टेन है। रिजेक्ट कैसा है, ये ज्यादा फर्म है, ज्यादा डिसिसिव है, ठीक है, आप नहीं मान रहे बात, ठीक है। और जो स्केप्टिसिज्म है ये नॉर्मली कैसी टर्म होती है, ये जनरल एटीट्यूड से रिलेट करती है कि उसका एटीट्यूड ही ऐसा है, शक्की मिजाज का इंसान है, ऐसा नहीं बोलते हम, स्केप्टिक है, ठीक है, हर जगह ही शक घुसाता रहता है। फिर एवर्जन, एवर्जन क्या है कि अगर हम किसी एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग होती है डिसलाइक की, ठीक है, एक इंटेंस फीलिंग की, मतलब डिसलाइकिंग की, वो एवर्जन है। भागने की कोशिश की भाई, मतलब आप अवर्ट करते हो उस सिचुएशन को फिर कि नहीं जाना। तो एक डिसलाइक है स्ट्रेट फॉरवर्ड सिनोनिम है, तो इसमें डिसलाइक इसका क्या है कि आप प्लेजरेबल नहीं मानते, डिस्टेस्ट है, आपको अच्छा नहीं लग रहा है। तो ये जो टर्म है जनरली कम इंटेंस होती है एवर्जन से, लेकिन एक सिमिलर सेंटिमेंट दिखाती है, ठीक है, कि आप उसके लिए इंक्लाइंड नहीं है, आपको वो चीज अच्छी नहीं लगती। एंटीपैथी, ठीक है, एंटीपैथी क्या है, एक डीपर सीटेड डिसलाइक या हॉस्टिलिटी। ये एवर्जन से सिमिलर है, लेकिन जो इंटेंसिटी है इसकी वो ज्यादा डीप होती है, ठीक है, एंटीपैथी डीप सीटेड फीलिंग। फिर रेप्यू रेप्यूजेंस है ना, रेप्यूगेंस, तो टर्म ये क्या इंप्लाई करती है, एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग, ये भी वही डिसगस्ट, जो डिसगस्ट होता है ना, ये किसमें होगी, जब आप किसी चीज को ना ऑब्जेक्शनेबल या ऑफेंसिव मानते हो, ठीक है, जैसे कोई एक तरीके की ड्रेस पहन रहा है, आपको नहीं पसंद, ठीक है, कि भाई ऐसा क्यों है, कुछ लोग बोलेंगे कि भाई इन्होंने इसमें कम कपड़े पहने और कुछ ऐसे है कि इन्होंने ज्यादा पहने, भाई पूरे ढके हुए हैं। तो अगर किसी को वो ऑब्जेक्शनेबल या ऑफेंसिव लगता है तो वहां पर ये ना शब्द आएगा। फिर लोथिंग, ये इंटेंस डिसलाइक है, है ना, ये स्ट्रॉन्गर है, और ये ये कहीं ना कहीं ना डीप सीटेड हेट्रेड, अगर आपके मतलब पहले से अगर वो हेट्रेड हो उस चीज से आता है, ये डीप सीटेड हेट्रेड है, है ना। जब जिस टाइम पर विभाजन हुआ था तो जिन लोगों ने वो फेस किया है उनके दिल में आज भी कुछ दर्द है, ठीक है ना, वो इस तरीके की चीजें आएंगी। बाकी रिवल्जन है, ये क्या है, एक डिसगस्ट या लोथिंग की एक जो फीलिंग होती है, ठीक है, और ये किस चीज से आती है, ज्यादातर फिजिकल या इमोशनल रिएक्शंस में जब आए तो रिवल्जन्स। जितने भी सिनोनिम्स है इसका कोर आइडिया क्या है, एक स्ट्रॉन्ग डिसलाइक किसी चीज के लिए, बस इसमें अलग अलग वो इंटेंसिटी का फर्क है। जैसे डिसलाइक है जनरल टर्म है, ठीक है, माइल्डर है एवर्जन से, जो लोथिंग है ना रिवल्जन है ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग, और जो एंटीपैथी है ना रेपंगेंस है, ये कैसी है, डीप सीटेड की, बहुत टाइम से एक फीलिंग ऑफ एवर्जन ना एक डीप सीटेड है अगर, तो यहाँ पर इसमें डिनोट किया जाता है। फिर इंटेंशनल है ना, इंटेंशनल क्या है कि कोई चीज कैसे की जा रही है, ऑन पर्पस की जा रही है, एक्सीडेंट से नहीं हुआ, अचानक से नहीं हुआ, सोची समझी है ना, एक साजिश थी, डेलिबरेट। तो इंटेंशनल है तो उसे डेलिबरेट सिनोनिम रहेगा, क्लोजेस्ट मीनिंग होता है कि क्या है, इंटेंशनल।
है ना। डेलिबरेट क्या है? कॉन्शियसली किया गया है, इंटेंशनली किया गया है, प्लान किया प्रॉपरली और चॉइस के साथ, अवेयरनेस के साथ, और बाद में उसको एग्जीक्यूट किया। पर्पसफुल, जब हम पर्पसफुल शब्द की बात करते हैं, ये क्या है कि पर्पस था एक, उस एक्शन के पीछे उस इंडिविजुअल का एक सेंस ऑफ डायरेक्शन थी, एक सेंस ऑफ इंटेंशन थी, पर्पसफुली उसने ये काम किया है। विलफुली, विलफुल क्या इंप्लॉय करता है कि एक स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन थी इंटेंट की उस इंडिविजुअल के अंदर। तो यहाँ एक कॉनोटेशन उसके स्टबर्ननेस की भी है, ठीक है, कि विलफुली, मर्जी से, इंसिस्टेंस वो कि मर्जी, विल थी उसकी उसमें कि करना ही था। फिर इसी में कैलकुलेटेड, कैलकुलेटेड एक्शन, ये केयरफुली उसने प्लान किया, कंसिडर किया, फिर ना प्लानिंग के साथ अगर आप पहले से एक फोर थॉट किया है, इंटेंशनली फिर उसको किया है, तब। बाकी ना प्री मीडिएटेड, पहले से मीडिएट किया। यहाँ पर क्या है, अगर वो पहले से बिफोर हैंड थॉट अच्छे से सोचा गया है, प्लान किया गया है, ठीक है, तो इसमें एक इंटेंशन के साथ फोर प्लानिंग, वो प्री मीडिएशन में आता है। तो जितने भी सिनोनिम्स है, सेंट्रल आइडिया क्या है कि किसी इंटेंशन के साथ या पर्पस के साथ कर रहे हैं, बस कॉन्टेक्स्ट थोड़े थोड़े अलग रहेंगे। जैसे डेलिबरेट है, पर्पसफुल है, ये किस चीज के लिए है, है ना, ये हम ज्यादा मतलब कॉन्टेक्स्ट में देख सकते हैं। प्रीमीडिएट है, ये सोचे समझे, है ना, और ये ज्यादातर लीगल सीरियस कॉन्टेक्स्ट में यूज। विलफुल है ना, ये नेगेटिव भी हो सकता है, नेगेटिव कॉनोटेशन के साथ, जिसमें कि स्टबर्ननेस, सोची समझी चाल, वो यहाँ पर हम देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सिनोनिम्स है कि इस शब्द के सिमिलर शब्द ढूंढे गए। फिर एंटोनिम्स, एंटोनिम्स क्या होते हैं? अपोजिट शब्द, ठीक है। से इंटरप्ट है, इंटरप्ट का मतलब क्या होता है? कोई चीज लगातार चल रही थी उसको रोक देना, ठीक है, बिना बताए, बिना वार्निंग के अगर आप किसी को रोक रहे हो तो वो होता है इंटरप्ट करना, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे हम बात करेंगे तो इसके एंटोनिम्स है ना, ये कॉन्टिन्यूइंग, मेंटेनिंग, नॉट स्टॉपिंग। तो ये कॉन्टिन्यू सबसे ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड एंटोनिम है कि वो एक्टिविटी थी, वो चल रही थी, बिना इंटरप्शन के अगर वो चले, है ना, बिना किसी ब्रेक के कोई चीज चल रही है, बिना किसी स्टॉपेज के चल रही है, तो वो कॉन्टिन्यू। फिर प्रोसीड, प्रोसीड क्या है? जो आप कर रहे थे उसमें आगे मूव करना, ऑनवर्ड्स मूव करना, से एक बार रोक दिया गया उसके बाद प्रोसीड करना, तो एक कंटिन्यूएशन जो एक्शन की है वो इसको दिखाता है। फिर रिज्यूम, रिज्यूम कैसे है कि दोबारा से शुरू करना या कंटिन्यू करना, एक पॉज लिया, एक इंटरप्शन ली, उसके बाद उसको दोबारा से शुरू कर दिया गया। तो ये पर्टिकुलरली रेलेवेंट अगर हम यहाँ पर देखेंगे एंटोनिम इंटरप्ट के ना, क्यों? क्योंकि देखो इंटरप्शन का मतलब क्या था, अचानक से रोक देना, ठीक है। रिज्यूम क्या है, किसी चीज को रीस्टार्ट करना एक बार रोकने के बाद।
तो रिज्यूम इसलिए होता है। परसिस्ट, परसिस्ट क्या है, है ना, लगातार इसे ना उस कंटिन्यू करते रहना, स्टेडफास्टली, है ना, स्ट्रेंथ के साथ, फर्मली, एक कोर्स ऑफ एक्शन पे लगातार चलते रहना, इवन दो प्रेशर आ रहे हैं। जैसे आपको बोलते हैं ना कि परसिस्टेंस से पढ़ो कि दिक्कतें आएँगी, बहुत कुछ होगा, इंटरप्शंस आएँगी, तो डिस्पाइट चैलेंजेस अगर कोई लगातार चलता रहे, कुछ करता रहे, तो क्या है वो परसिस्ट हम शब्द यूज करते हैं। फिर नेक्स्ट मेंटेन, ठीक है, तो मेंटेन क्या है कि मेंटेन करना एक कॉन्टेक्स्ट में, मतलब कंटिन्यू करना एग्जिस्टिंग स्टेट में ना, जो कंडीशन है विदाउट इंटरप्शन के अगर हम उसको कंटिन्यूअसली कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये क्या इंप्लाई करती है, जो स्टेटस को या चीजों को मतलब कंटिन्यू करना एज दे आर, मेंटेन करना, रुकने ना देना, ये इसके यहाँ पर एंटोनिम्स रहेंगे। ठीक है, तो जितने भी एंटोनिम्स है कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं आइडिया के, क्या इंटरप्शन के आइडिया को, ये किस पे फोकस कर रहे हैं, कॉन्टिन्यूएशन, रिजम्पशन, रोक के आगे चलाना, या मेंटेन करके रखना, कंटिन्यू करना, प्रोसीड करना। ठीक है, कुछ रिज्यूम वाले हैं, ये कैसे है, इंटरप्शन हो चुकी है, अब उसको दोबारा से शुरू करना। और जो परसिस्ट वाला है ये कैसा है कि डिस्पाइट प्रॉब्लम्स, डिस्पाइट डिफिकल्टीज वो काम कर रहे हैं। और जो मेंटेन है ये क्या है कि बिना डिसरप्शन के अगर किसी चीज को हम लगातार कर पाए तो वो मेंटेनेंस के एस्पेक्ट्स में देखा जा सकता है। नेक्स्ट शब्द है एक्स्ट्रावेगेंट। एक्स्ट्रावेगेंट क्या होता है, जो मतलब बहुत ज्यादा, जैसे एक्स्ट्रावेगेंट स्पेंडिंग, कोई बहुत ही ज्यादा खर्चा करे तो एक्स्ट्रावेगेंट। एक्स्ट्रावेगेंट मैरिज, शादी कैसी हुई, बड़ी बड़ी एक्स्ट्रावेगेंट हुई। तो हर एक चीज में, जैसे अमाउंट में हम देखोगे, प्राइस में देखो या क्वालिटी में देखो, तो एक्स्ट्रावेगेंट बहुत ज्यादा, एक्सेसिव अगर हम शब्द देखें तो एक्स्ट्रावेगेंट है, तो इसका उल्टा बताना है। ठीक है, तो उल्टा क्या होगा, फ्रूगल। ठीक है, तो ये कैसे, ये क्वालिटी होती है कि इकोनॉमिकल होना। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, खर्चा कैसे करना, सोच समझ के करना। एक्स्ट्रावेगेंट का उल्टा क्या होता है, फ्रूगल, जो सोच समझ के खर्चा करता है। तो केयरफुल और प्रूडेंट, अपने रिसोर्सेज को वेस्ट नहीं करना, वेस्टेज को अवॉइड करने वाला। फिर इकोनॉमिकल अगर हम देखें तो इकोनॉमिकल का मतलब क्या है, जो मिनिमम नेसेसरी अमाउंट है कुछ करने के लिए, स्पेशली कहाँ, पैसा, मनी। ठीक है, तो ये एक्स्ट्रावेगेंट की इकोनॉमिकल होना, ये एक्सेसिव एक्सपेंडिचर ना करना या अननेसेसरी एक्सपेंडिचर ना करना। एक मॉडेस्ट है, मॉडेस्ट में क्या है, वही एक एक्स्ट्रा एक्सेसिव लाइफस्टाइल जो हम कहेंगे ना, खर्चे वाला एक्सट्रीम लाइफस्टाइल, ये इसकी जगह क्या है, मॉडेस्ट लाइफस्टाइल, नॉर्मल। एक्स्ट्रावेगेंट का उल्टा कम खर्चा करने वाला, आराम से जीने वाला। थ्रिफ्टी, थ्रिफ्टी का मतलब क्या है? जो मनी को, जो रिसोर्सेज है बड़ा सोच समझ के खर्चा करता है, वेस्टफुली उसको खर्चा नहीं करता, अपने रिसोर्सेज को अच्छे से मैनेज करता है, ठीक है, एक्सेसिवली उनको खर्चा नहीं करता। फिर एक स्पार्टन, मतलब स्पार्टन किस चीज के लिए टर्म यूज की जाती है? सिंप्लिसिटी के लिए, कि कैसे जी रहा है साधु की तरह, मतलब स्पार्टन लाइफस्टाइल कैसा है कि सिंपल, बहुत ज्यादा कुछ ऐसे ना कपड़े पहनने का बहुत ज्यादा वो नहीं, कुछ दिखावे का नहीं, सिंपल जो बेयर नेसेसिटीज है उनको फुलफिल करना, ठीक है। तो ये बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट होता है जो एक्स्ट्रावेगेंट लाइफस्टाइल होगी ना, लेविश लाइफस्टाइल। तो जितने भी एंटोनिम्स हैं जो कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं, एक्स्ट्रावेगेंस फोकस कर रहा है, उसके अपोजिट अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एक हमने रिसोर्स मैनेजमेंट के लिए फ्रूगल है, थ्रिफ्टी है, ये क्या है कि इंसान अपने रिसोर्सेज अच्छे से मैनेज करता है सोच समझ के। इकोनॉमिकल मॉडेस्ट, ये क्या कि जो खर्चा कर रहे हैं उसमें थोड़ा कंट्रोल रखते हैं। और स्पार्टन कैसा है, जीने की जो अप्रोच है वो बहुत ही सिंपल है, सिंपल लिविंग है ना, सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग वाले लोग। फिर गलीबल, गलीबल कैसा पर्सन होता है? ऐसे ना भोले, लोबला बोलते हैं हमारे यहाँ, कि कोई भी जो बहुत ज्यादा विश्वास करने वाला है उसको कोई भी ट्रिक कर सकता है, कोई भी डिसीव कर सकता है, ठीक है। तो इसका एंटोनिम क्या होगा? जिसको आसानी से है ना वो विश्वास ना करे, तो इजीली जिसको डिसीव ना किया जा सके, तो स्केप्टिकल, शकी, जो हर चीज पे डाउट करता हो, स्केप्टिकल पर्सन, ये क्वेश्चन करेगा, है ना, जैसे जितने जैसे बड़े होते लग जाते हैं ऐसे ना, पापा ऐसा करना है और पापा ऐसा क्यों करना है, किसने बोला, क्या बोला, कहाँ जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, किसके साथ जा रहे हो, ये हर चीज में स्केप्टिसिज्म। फ्री में थोड़ी कोई कुछ देता है, नहीं पापा उसका तो फेसबुक पे वो है क्या, नहीं यूट्यूब पे वो वीडियो बनाता है, उसने मेरे को फ्री में आईफोन दिया। There are no free lunches. कौन है वो? स्केप्टिकल है। मिस्टर बीस्ट फ्री में कुछ नहीं देता, है ना। फिर डिसर्निंग, डिसर्निंग इंडिविजुअल कौन सा होता है, है ना, जो अच्छे से जज करता है, नॉर्मली जो इतना क्वालिटी में टेस्ट में जो देखे, और जिसको इजीली आप धोखा नहीं दे सकते, जिसको क्वालिटी के बारे में पता है, उसको नॉलेज है, तो ये एबिलिटी है कि वो असेस कर सकता है एक्यूरेटली। गलीबल पर्सन कैसा था? आसानी से विश्वास कर लेगा, ये नहीं करेगा, इसको जो एक्चुअल में क्वालिटी वैसी चाहिए, ठीक है। फिर कॉशियस है, कॉशियस क्या होता है? केयरफुल होना, पोटेंशियल जो प्रॉब्लम्स हैं उनको अवॉइड करने वाला। कॉशियस पर्सन क्या कैसा होगा? ये वही अपोजिट होगा गलीबल के, है ना, कॉशियस विजिलेंट आदमी रहेगा। फिर वेरी, वेरी का मतलब क्या है? जो पॉसिबल डेंजर्स या प्रॉब्लम्स के लिए सावधान रहता है, वो वेरी होता है, ठीक है। तो अपोजिट है गलीबल का। ऑस्ट्यूट ये डिस्क्राइब करता है जो असेस सिचुएशंस को एक्यूरेटली कर सकता है, ठीक है, और उससे क्या होता है, वो उनको अपने फायदे के लिए मोड़ सकता है। तो एक क्लेवर बंदा, ठीक है, जिसको आसानी से ना धोखा दिया जा सके। तो जितनी भी स्टेटमेंट्स है सारी गलिबल की अपोजिट है। स्केप्टिकल वेरी देखोगे ये क्या है, लैक ऑफ बिलीफ है ना, एक टेंडेंसी है क्वेश्चनिंग की। ये डिसर्निंग और एस्ट्यूट है, ये क्या दिखाता है, जजमेंट बंदे की अच्छी है, और कॉशियस क्या है कि जनरली वो इंसान ध्यान रखता है, ठीक है। और जितनी भी ट्रेट्स हैं ये अपोजिट है, है ना, गलीबल बंदे की। इनॉर्मस, इनॉर्मस क्या है, बहुत बड़ा साइज में, क्वांटिटी में, ठीक है। तो इसका अपोजिट क्या होगा, छोटा, इनसिग्निफिकेंट, है ना, साइज में या क्वांटिटी में। तो टाइनी क्या है, टाइनी होम्स, है ना, टाइनी क्या है, एक एंटोनिम डायरेक्ट है, छोटा, है ना, छोटा साइज हो सकता है। वैसे ही पिटाइट, ये क्या है, ये डिस्क्राइब छोटी और डेलिकेट चीजों को, जो छोटा हो ना, जैसे फैशन, क्लोथिंग, वो पिटाइट, ये अपोजिट है इनॉर्मस का। ये जैसे एक लार्ज या ग्रैंड्योर वाली हम बात कहते हैं ना, ये उसका अपोजिट है। फिर माइन्यूट, है ना, माइन्यूट क्या होता है, बहुत ही छोटी चीज है, एक तरफ इनॉर्मस है, दूसरी तरफ माइन्यूट ना, बहुत छोटी छोटी नहीं, he always keeps in mind the minute details, ना, छोटी छोटी चीजों को ध्यान रखना। फिर एक इनसिग्निफिकेंट, अब जैसे एक तरफ हम क्या बात करें, इंपॉर्टेंस वाली बात हो जाती है कि एक वो इंपॉर्टेंट है तो ये अनइम्पॉर्टेंट वाली है ना, जैसे उसका साइज बड़ा सिग्निफिकेंट है तो ये क्या इनसिग्निफिकेंट। फिर मिनिस्क्यूल, ये मिनिस्क्यूल कैसे हम कहते हैं, छोटा, एक्सट्रीमली स्मॉल, ठीक है, बहुत ही हाई डिग्री में अगर हम देखेंगे कि बहुत ही छोटा, तो वहां पर मिनिस्क्यूल शब्द यूज किया जाता है। तो ये जितने भी एंटोनिम्स है ये कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं आइडिया को, वो इनॉर्मिटी के आइडिया को कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं। स्मॉल जैसे टाइनी, माइन्यूट, मिनिस्क्यूल, ये सब क्या है, साइज को करते हैं। पिटाइट है, ये किसको रेफर करता है, किसी कॉन्टेक्स्ट में, जैसे कोई बॉडी साइज या क्लोथिंग वाली चीज हो गई। इनसिग्निफिकेंट आपका एक फिजिकल प्रेजेंस की बात कि वो अनइम्पॉर्टेंट वाली चीज जो होगी, कहीं ना कहीं इनॉर्मस है, इनॉर्मस की ये सारे अपोजिट रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, use the following expressions to make sentences that bring out their meanings clearly, do not change the form of the words. तो इसमें जो ये शब्द है इसका मीनिंग बताना है, ठीक है, और मतलब सेंटेंस में यूज करते हो तो ब्रिंग अबाउट, ये फ्रेजियल वर्ब है, इसका मतलब क्या है, कुछ है ना, cause to something to happen, bring about, किसी चीज के है ना एक बदलाव लाने की कोशिश, टू ब्रिंग अ चेंज। किस चीज के लिए डिफाइन किया जाता है, यूज किया जाता है कि अगर एक एक्ट है इनिशिएट करना सिग्निफिकेंट चेंज, अगर एक बदलाव लाने के लिए कुछ किया जा रहा है तो ब्रिंग अबाउट वहां यूज होता है।
सेंटेंस अगर हम देखेंगे तो new government's policies aim to bring about significant improvement in the health care. जो सरकार की नई पॉलिसीज है ये क्या एम कर रही है कि सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट हेल्थ केयर में लाई जाए। अब देखो वही कैसे, यहाँ एक कॉज एंड इफेक्ट की बात, सेंटेंस क्या शो कर रहा है, नई गवर्नमेंट है, है ना, उसकी जो पॉलिसीज है उसका कॉज और इफेक्ट क्या होगा, हेल्थ केयर में चेंज होगा। तो एक जो सिग्निफिकेंट चेंज हमारा आ रहा है, इसलिए अब यहाँ पर एक फ्रेज यूज कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये क्या, वो जो इंपॉर्टेंस है चेंज की वो अलाइन कर रहा है कि नहीं वो ट्रांसफॉर्मेटिव इंप्लीकेशन के साथ, तो कॉन्टेक्ट, तो ब्रिंग अबाउट यहाँ पर इसलिए यूज किया जाएगा, ठीक है। क्यों कि हाँ सरकार के आने से एक गवर्नमेंट की पॉलिसीज में चेंज आ रहा है। नेक्स्ट देखते हैं टेक आफ्टर। टेक आफ्टर क्या है, ये फ्रेजियल वर्ब है जो जनरली क्या इसका मतलब रहेगा कि जो रिजेंबल करता है एक फैमिली मेंबर के अपीयरेंस को, ठीक है ना, टेक आफ्टर, और बिहेवियर को या कैरेक्टर को। तो यहाँ पर ये क्या इंप्लाई करता है कि किसी से हमने वो इनहेरिट करी है, पेरेंट्स से मान लो कुछ लिया है, कोई क्वालिटीज, कोई ट्रेट्स, है ना, तो नॉर्मली पेरेंट्स या रिलेटिव्स की उसको मतलब क्वालिटीज को हम ऐसा कहते हैं टेक आफ्टर। तो everyone says Jacob takes after his father in both his quick wit and passion for science. तो पापा कैसे थे जी, विट भी थी उनमें और पैशन था साइंस के लिए। तो ऐसा कि जो जेकब अब उनका बच्चा हुआ है उसमें दोनों चीजें हैं। तो एक फैमिली रिजेम्बलेंस की बात, तो यहाँ पर क्या एड्रेस कर रहा है, रिजेम्बलेंस। फैमिली मेंबर कौन है, जेकब। जेकब से उसने जो उसके फादर है, क्या जेकब ने, है ना, क्या रिजेम्बलेंस है, ट्रेट्स क्या है, जो क्वालिटीज है, स्पेसिफिक ट्रेट्स, एक विट और पैशन फॉर साइंस। तो ये सेंटेंस क्या इलिस्ट्रेट कर रहा है कि जेकब से जो फादर है ना, डायरेक्टली इनहेरिट करी है अपने फादर से ये ट्रेट्स। तो इसीलिए यहाँ पर जो टेक आफ्टर जो है, और टेक आफ्टर है ना कॉमनली यूज की क्यों किया जा रहा है, फैमिलियल रिसेम्बलेंस के लिए, कि जो फैमिली है वहां से फिजिकल अपीयरेंस भी हो सकती है, पर्सनैलिटी भी हो सकती है, इंटरेस्ट भी हो सकती है, ठीक है। तो ये फैमिली के लिए यूज किया जाता है टेक आफ्टर उस कॉन्टेक्स्ट में, पर्सनैलिटी ट्रेट्स में। फिर फेयर एंड स्क्वायर, ये किस चीज के लिए यूज किया जाता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड, ऑनेस्ट और डायरेक्ट मैनर अगर हम कहेंगे तो इसके लिए यूज किया जाता है कि बहुत ज्यादा एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है, कोई उसमें है ना मिक्स नहीं था, कोई भी चेंज नहीं था, एक्सटर्नल प्रेशर नहीं था। तो in the chess tournament Maria won the championship fair and square without any dispute on her moves. कैसे? फेयर एंड स्क्वायर, क्या दिख रहा है इससे? ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी। जो फ्रेज है ना फेयर एंड स्क्वायर, ये किस चीज पे एम्फेसाइज करता है? ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी पे। तो इस सेंटेंस में हमने इसको यूज किया कि जो मारिया की विक्ट्री है टूर्नामेंट में कैसे हुई है, बिना किसी चीटिंग के हुई है या कोई भी है ना अंडर हेल्ड टैक्टिक्स उसने यूज नहीं करे। नॉर्मली जो फेयर एंड स्क्वायर है कहाँ यूज किया जाता है, ये कंपटीशन के कॉन्टेक्स्ट में ही यूज किया जाता है। सिचुएशन जहाँ पर सक्सेस या विनिंग इन्वॉल्व रहती है और वो लेजिटिमेटली काम हो रहा है या नहीं, विन जो थी वो फेयर और लेजिटिमेट थी नहीं, है ना, तो और उसमें कोई डिस्प्यूट ना हो, है ना, without any dispute over her moves. ये हमने कैसे इसमें ऐड करने से क्या हो रहा है, ये रीइंफोर्स कर रहा है जो आइडिया था कि अनडिस्प्यूटेड फेयर रहा है वो चीज, तो फेयर एंड स्क्वायर शब्द, ठीक है। वॉश हैंड्स ऑफ, ये क्या है, क्या मीनिंग होता है इसका, कि रिस्पॉन्सिबल ना रहना उस चीज के लिए, नॉट बीइंग रिस्पॉन्सिबल फॉर और इन्वॉल्व विद समथिंग और समवन। क्यों इंप्लाई करता है कि हम डेलिबरेटली उससे अलग हो रहे हैं, डेलिबरेटली डिसोसिएट कर रहे हैं एक सिचुएशन से, एक टास्क से या एक इंसान से, भाई है ना, वॉश हैंड्स ऑफ, ये गड़बड़ कर रहा है, मैं डेलिबरेटली अपना गैप बना लेता हूँ, ठीक है। जैसे after years of trying to help her brother change her his ways, ना Linda finally washed her hands off his problem and focused on her own life. ये जो हम वॉश हैंड्स की बात करें है कैसा, डिसएसोसिएट करना, ठीक है ना, एब्डिकेशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी से अलग हो जाना। तो इस सेंटेंस में वॉश्ड हर हैंड ऑफ कैसे यूज किया कि लिंडा एक्टिवली अब चूज कर रही है कि अब वो इन्वॉल्व नहीं रहेगी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से अपने भाई के, ठीक है। और कॉन्टेक्स्ट क्या रहेगा, नॉर्मली इसीलिए यूज किया जाता है ना कि आप डिसअपॉइंटेड हो, फ्रस्ट्रेटेड हो, या आपको ऐसा लग रहा है फ्यूचर में कुछ गड़बड़ होने वाली है, तब इसको यूज किया जाता है, ठीक है। तो डिसअपॉइंटमेंट या failure to effect a change. तो लिंडा यहाँ पर डिसीजन जो इसने लिया है, अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट्स हो चुकी है, ठीक है, तो इसीलिए वो मतलब एक फिटिंग कॉन्टेक्स्ट दे रहा है। और ट्रांजिशन अब हम देख रहे हैं सेल्फ फोकस। नॉर्मली इसमें ये भी होता है ना, आप किस चीज को ऊपर ध्यान, वॉश हैंड्स क्यों कर रहे हो, ताकि आप अपने ऊपर फोकस कर सको। तो लिंडा यहाँ पर अपनी लाइफ के ऊपर फोकस करेगी। तो सेंटेंस एम्फेसाइज कर रहा है कि शिफ्ट है ना, ब्रदर के इश्यू से अब वो किस पे फोकस करेगी, अपने ऊपर। तो उसने वॉश हैंड्स ऑफ कर दिया है ब्रदर से। शब्दों की यूजेज में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, तो एक एक शब्द हमने बताना है। तो one who assumes himself, one who assumes himself to be more important than other, जिसको ऐसा लगता है कि मैं ज्यादा इंपॉर्टेंट हूं औरों से, वो कौन है, है ना, इगोटिस्टिकल, इगोटिस्टिक बोलते हैं हम, जो अपने आप को, है ना, इगोटिस्ट कौन है, जो इंसान एक्सेसिवली अपने आप में एब्जॉर्ब्ड है, सेल्फ सेंटर्ड है, ठीक है। ये क्या जो आइडिया रहेगा कि अपने बारे में सोचना, अपने आप को ज्यादा इंपॉर्टेंट समझना, अपने आप को सुपीरियर समझना, ठीक है, सेल्फ इंपॉर्टेंस का लेवल उस इंसान में बहुत ज्यादा होता है, वो होते हैं इगोटिस्टिकल, ठीक है। कहां से शब्द को ईगो से डेराइव हुआ है, नहीं, ईगो क्या है, एक सेंस ऑफ अवेयरनेस। तो ईगो खराब चीज नहीं है। ईगो क्या है कि आई एग्जिस्ट, ठीक है। तो ये जो सेल्फ अवेयरनेस और सेल्फ एस्टीम है, यहां से ये शब्द हुआ था कि एक सेल्फ इंपॉर्टेंस को समझना। बट इगोटिस्टिकल क्या हो गया, जो एक्सट्रीम फॉर्म में जा रहा है, ठीक है। तो सेंस तो है उसकी, अपने लिए वैल्यू करता है, अपने आप को इंपॉर्टेंस करता है, बट कहीं ना कहीं इसमें क्या हो जाता है कि दूसरों को नहीं समझता फिर कुछ। तो उससे जो बिहेवियर है उसका कैसा हो जाता है, एटीट्यूड कैसा हो जाता है, एरोगेंट और सेल्फ सेंटर्ड, ठीक है। तो इस साइकोलॉजी में इसको यूज किया जाता है जनरल लैंग्वेज में, कोई इंडिविजुअल की ट्रेट्स ऐसी है ना कि कोई भी इंसान जो अपने बारे में सोचता है ना, अपने आप को सामने रखता। वन हु नोज और अंडरस्टैंड्स एवरीथिंग, जिसको सब कुछ पता है। जो ओमनी शब्द होता है ना, ओमनी जब हम बात करते हैं तो ओमनी पोटेंट है ना, हर जगह प्रेजेंट है ना। ओम, ओमनीशिएंट कौन होता है, जो सब कुछ समझता है। तो ओमनीशिएंट इसे लिटरेचर में यूज, फिलोसफी में यूज किया जाता है। को अनलिमिटेड नॉलेज है, अनलिमिटेड अवेयरनेस है, अंडरस्टैंडिंग या परसेप्शन है किसी चीज के बारे में। कहां से आया? ओमनी। ओमनी क्या है? ऑल। और दूसरा क्या है? ये सिएंशिया। सिएंशिया का मतलब क्या होता है? नॉलेज, ठीक है, सारी नॉलेज जिसको, ओमनीशिएंट, ठीक है। तो कॉमनली कब यूज किया जाता है? जैसे डिवाइन या सुपरनैचुरल बीइंग, जैसे भगवान है, जैसे हम रिलीजियस या माइथोलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट में इनको देखते हैं, जिनको सब पता होता है, ठीक है। मेटाफोरिकली किसी इंसान के लिए भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, जिसको बहुत ज्यादा नॉलेज हो। तो उस टाइम पर एक इंसान, जैसे एक रेंज जो एक सब्जेक्ट है उसकी किसी को बहुत ज्यादा नॉलेज हो, तो उस सब्जेक्ट में वो है ना ओमनीशिएंट होगा। बाकी जैसे लिटरेचर में ओमनीशिएंट नरेटर कौन होगा, है ना, एक कॉमन डिवाइस को यूज किया जाता है जब कोई स्टोरी टेलर होता है, ठीक है, तो उसने है ना स्टोरी टेलर, उसको सारी नॉलेज हो कैरेक्टर्स के बारे में, इवेंट्स के बारे में, नैरेटिव्स के बारे में, ठीक है, रिगार्डलेस कि वो डायरेक्टली इन्वॉल्व था उसके साथ या नहीं था, ठीक है। तो लिटरेचर में ओमनीशिएंट शब्द यूज किया जाता है, ओमनीशिएंट नरेटर वर्ड यूज किया जाता है। बाकी statistical study of human population हमारे सिलेबस में भी है। डेमोग्राफी है ना, ये क्या है? साइंटिफिक स्टडी ह्यूमन की पॉपुलेशन की। तो इसमें वही डेमोग्राफी वाले में हमने क्या पढ़ना हो, डेमोग्राफिक डिविडेंड। हम बात करते हैं जो यंग पॉपुलेशन, जो वर्किंग पॉपुलेशन, उसको डेमोग्राफिक डिविडेंड। तो वो डेमोग्राफी क्या है? पॉपुलेशन। इसमें फोकस करता है कि साइज है, स्ट्रक्चर है, डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, ओवर द पीरियड वो बदल कैसे रही है, है ना, जन्म कितना हुआ, कितना एक जगह से दूसरी जगह गए, एज हो रही है, डेथ हो रही है। तो डेमोग्राफी है ना, कैसे डेराइव हुआ है? ग्रीक शब्द डेमोस। डेमोस का मतलब क्या होता है? लोग, और ग्राफी क्या होता है? फील्ड ऑफ स्टडी। तो डेमोग्राफर्स है ना, जो डेमोग्राफी को स्टडी करते हैं उनको डेमोग्राफर बोलते हैं। तो सारे फैक्टर्स जो पॉपुलेशन के डायनेमिक्स है, फर्टिलिटी, मॉर्टेलिटी, माइग्रेशन पैटर्न, ये सब इसमें देखे जाते हैं। किस क्यों इंपॉर्टेंट है ये, एक ह्यूमन पॉपुलेशन की करंट स्टेट को समझने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। डेमोग्राफी से गवर्नमेंट क्या करती है, इससे जो ज्ञान आएगा, पॉलिसी मेकिंग होती है, ठीक है। गवर्नमेंट्स है, ऑर्गेनाइजेशन है, उनको अपने रिसोर्सेज की प्लानिंग करनी होती है, पॉलिसी करनी होती है, एजुकेशन कैसे देनी है, एम्प्लॉयमेंट कैसे देनी है, हाउसिंग कैसे करनी है, ये सारी चीजें डेमोग्राफी से जुड़ी है, इसलिए हमारे डेमोग्राफी इंपॉर्टेंट होता है। That you can not see through, जिस चीज के थ्रू ना देख पाए वो क्या है, ओपेक, ठीक है ना। ओपेक क्या है, कोई भी मटेरियल है, है ना, जो ट्रांसपेरेंट नहीं है, ट्रांसल्यूकेंट भी बोल सकते हैं, ओपेक भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो ट्रांसल्यूकेंट में थोड़ी बहुत लाइट पास हो रही होती है, ओपेक में है ना पास नहीं हुआ, आप दूसरी तरफ नहीं देख सकते। तो ये कब है, इसे अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में भी यूज किया जाता है। ओपेक को डिफिकल्टी अगर अंडरस्टैंडिंग में हो रही है, लैक ऑफ क्लैरिटी है, वहां पर भी आप ओपेकनेस वर्ड यूज कर सकते हो। उसकी पर्सनालिटी ओपेक है, समझ नहीं आता। ओपेक कहां से आता है, ओपेकस। ओपेकस का मतलब क्या होता है, डार्कन्ड या शेडी, है ना। लिटरल में भी हम यूज करते हैं। लिटरल में क्या हो गया कि दिखे ना, उससे थ्रू ना दिखे, ट्रांसपेरेंट नहीं है, ठीक है। और मेटाफोरिकली, तो यहाँ जैसे ग्लास है, पेपर है, मेटल्स है, मेटल से नहीं देख सकते, ग्लास से देख सकते, तो मेटल ओपेक है। और मेटाफोरिकली कैसे है, जैसे लैंग्वेज या प्रोसेस है ना, जिसको इजीली समझा ना जा सके, मान लो कोई लैंग्वेज समझ नहीं आ रही है तो उसको कर सकते हैं, ठीक है ना। तो जैसे फिजिक्स है ना, फिजिक्स में मटेरियल साइंस रहेगी, ये टर्म्स रहेगी, ये सब्सटेंसेस जो है जिससे लाइट नहीं पास कर सकते, एक ये है। और एवरीडे लैंग्वेज में हम इसको कुछ सिचुएशंस में भी, कोई सिचुएशन अगर डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड सिचुएशन या क्लियर सिचुएशन नहीं है या किसी की पर्सनैलिटी समझ नहीं आ रही है, है ना, या सिचुएशन समझ नहीं आ रही है, वो सब ओपेसिटी में आता है। Use the given pair of words, है ना। अब नेक्स्ट है in a single sentence to bring their meaning. दो अलग अलग शब्द है, सिमिलर जैसे शब्द है, उनको एक सेंटेंस में यूज करना है और फॉर्म ऑफ वर्ड चेंज नहीं करना है, और ये समझाने की कोशिश करनी है कि दोनों में फर्क क्या है। तो पहला शब्द जो दिया है प्लेन और प्लेन। तो प्लेन क्या है, प्लेन किसको रेफर करता है, है ना, कोई टू डायमेंशनल सरफेस हो, है ना, या एक टूल भी होता है प्लेन, उसको यूज किया स्मूथ करने के लिए, है ना, लकड़ी को स्मूथ करने के लिए प्लेन यूज होता है, ठीक है। तो यहाँ क्या है कॉमनली, और एयरप्लेन, एयरप्लेन का भी एक शॉर्ट फॉर्म प्लेन है, ठीक है ना। तो यहाँ दूसरा प्लेन, प्लेन किसको रेफर करता है, P L A I N, ये टिपिकली फ्लैट लैंड को रिप्रेजेंट करता है, ये फ्लैट लैंड को, ठीक है। और कुछ सिंपल या कोई ऑब्वियस चीज हो, प्लेन सी ड्रेस पहन के आए हैं, वहां पर भी प्लेन शब्द यूज होता है। एक कुछ कॉन्टेक्स्ट में ये भी होता है। कोई अनअडॉर्न्ड, बहुत ज्यादा उसमें कुछ नहीं लगा हुआ, जैसे होते हैं कि प्लेन सा डिजाइन था, है ना। तो प्लेन डिजाइन वो चीज, तो वहाँ अनअडॉर्न्ड होगा बिना किसी पैटर्न के। तो अगर एक सेंटेंस देखें, while flying over the vast unadorned plains in a small plane, कहाँ से जा रहा है, जो नीचे हमारा प्लेन कैसा है, अनअडॉर्न्ड, कोई बहुत ज्यादा वहाँ पर कुछ उगा नहीं है plane. I marvelled at how the flat landscape below mirrored the simplicity of the plain design of the aircraft's interior. ठीक है, तो जब मैं फ्लाई कर रहा था कहाँ से, ओवर दी अनअडॉर्न्ड प्लेन्स, किसमें, इन अ स्मॉल प्लेन। जब उस प्लेन में मैं जा रहा था, प्लेन के ऊपर से उड़ रहा था, मैं क्या देख रहा था, है ना, कि फ्लैट लैंडस्केप मैंने देखा, बिलो वो जो नीचे लैंडस्केप था वो क्या मिरर कर रहा था, मेरा जो प्लेन है, है ना, वो बिल्कुल अंदर से सिंपल था, एयरक्राफ्ट का इंटीरियर एकदम प्लेन था। तो सारा वर्ड्स हम यूज करें तो प्लेन कैसे कैसे यूज किया, एक कंटेक्स्ट एयरक्राफ्ट के भी यूज कर लिया, है ना, एक plane large flat area land का ये भी बोल दिया, और प्लेन सिंपल अनअडॉर्न्ड नेचर, है ना, यहाँ पर क्या था, एयरक्राफ्ट का इंटीरियर वो बिल्कुल प्लेन था। ठीक है, तो ये शब्द का प्रयोग है। नेक्स्ट है क्वाइट, है ना, और इसमें I, Q U I T E, Q U I E T, ठीक है। तो यहाँ पर डिफरेंस क्या, जो Q U I T E है ये है ना एडवर्ब है, ये क्यों यूज किया जाता है, ये एम्फसाइज करने के लिए किसी एडजेक्टिव के ऊपर ना, कोई और एडवर्ब, ये to a considerable extent of, completely, इस तरीके से कंसिडरेबल एक्सटेंट दिखाने के लिए। और जो क्वाइट है ये किस चीज के लिए होगा, ये कि शोर नहीं है, लिटिल और नो नॉइज, ठीक है। तो इसको नाउन या वर्ब की तरह अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज किया जा सकता है। बाकी अगर एडजेक्टिव में होगा यूज तो उस टाइम पे लाउड या नॉइजी भी होता है, ठीक है, ये sorry not, not loud not noisy. तो जैसे the library was quite peaceful, है ना, with its quiet corners inviting students to immerse themselves in the study. कैसे, यहाँ जो क्वाइट है, क्वाइट कैसे कैसे हम एम्फसाइज करें, क्यू यू आई टी, ये क्या एम्फसाइज कर रहा है, पीसफुलनेस लाइब्रेरी की, ठीक है। लाइब्रेरी में पीसफुल, देखो एक क्वाइट कैसा है, पीसफुलनेस डिनोट करता है, और दूसरा क्वाइट कैसा है, शोर कम होना, ठीक है, शांत, है ना। तो यहाँ ये एक शांति वाला है और दूसरा है ना, यहाँ पर ये क्या सजेस्ट कर रहा है कि लाइब्रेरी पीसफुल है। पहला क्वाइट क्या कर रहा है, वो एम्फसाइज कर रहा है पीसफुलनेस की, ठीक है, लाइब्रेरी पीसफुल है। और दूसरा क्वाइट ये क्या डिस्क्राइब कर रहा है, लाइब्रेरी का नेचर कैसा है, उसके कॉर्नर का मतलब लो इन नॉइज।
है ना, वहां पर नॉइज कम है, एक पीसफुल एटमॉस्फेयर को डिनोट कर रहा है। तो हमारा जो हमारा क्वाइट है ये पीसफुलनेस, और जो क्विट ये क्या है, लो नॉइज एनवायरनमेंट को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, नेक्स्ट है फर्दर और फार्दर। फर्दर है ना, ये किस चीज को डिस्क्राइब किया जाता है? नहीं, जो हम फार्दर कहते हैं, फार्दर है डिस्टेंस, दूरी, है ना, दूरी को डिनोट करता है, फिजिकल डिस्टेंस को। तो इसकी कंपैरेटिव फॉर्म है फार का, है ना, और ये तब बात की जाती है जब हम बहुत ज्यादा फिजिकल डिस्टेंस की बात कर रहे हो, दूरी, है ना। और दूसरा फर्दर है, फर्दर इसको कई जगह इंटरचेंजेबली भी यूज करते हैं, बट जो फर्दर है ये कॉमनली यूज किया जाता है एक मेटाफर की तरह। जैसे हम देखें ना, फिगरेटिवली एडवांस करना, है ना, आगे बढ़ना, जैसे इन टाइम, टाइम में आप आगे बढ़ रहे हो, नॉलेज में आप आगे बढ़ रहे हो, किसी चीज की डिग्री में आप आगे बढ़ रहे हो, तो कहीं ना कहीं इसका मतलब एक एडिशनल वाली जो हम बात करते हैं ना, फर्दर मोर, तो वो ना further more I would like to tell you, वो वाला फर्दर है ये, ठीक है ना। Let's move further from this topic, कहीं उठ के थोड़ी जा रहे हैं, टॉपिक वहीं डिस्कस कर रहे हैं, बस एक टॉपिक से दूसरे में, है ना, शिफ्ट करना। While we drove farther down the road, farther है ना, जब हम डाउन द रोड जा रहे हैं, our conversation dwelled further into the complexities of quantum physics. हम रोड पे जा रहे थे और जब हम फार्दर जा रहे थे, डिस्कशन फर्दर, है ना, क्वांटम फिजिक्स पे की कॉम्प्लेक्सिटीज पे बढ़ता गया। फार्दर यहाँ क्या है, फिजिकल डिस्टेंस हम ट्रैवल कर रहे हैं, एक सेंस है हमारा कि इंक्रीजिंग स्पेशियल डिस्टेंस है। और जो फर्दर है, फर्दर किस चीज के लिए है, डेथ, डेप्थ और एडवांसमेंट के लिए, है ना। जो हमारी कन्वर्सेशन है उसमें डेप्थ बढ़ती गई, उसमें एडवांस बढ़ती गई। और ये कैसी है, क्या ये फिजिकल था डेप्थ, ये नॉन फिजिकल है। ये क्या है कि क्वांटम फिजिक्स में हम ज्यादा डीप बातें करने लगे। तो इस सेंटेंस में हम एक फिजिकल डिस्टेंस इंप्लाई किया गया है फार्दर से, और मेटाफोरिकल डिस्टेंस हमारा वो जो फिगरेटिव है वो फर्दर से। फिर एक इट्स है और एक इट्स कॉमा वाला। तो जो इट्स है, इट्स ये ना एक पोजेसिव प्रोनाउन की तरह यूज किया जाता है, ठीक है। अगर हम इट्स कह रहे हैं, है ना, जब अगर आप एसोसिएट कर रहे हो किसी से, जैसे नॉन ह्यूमन एंटिटी या एनिमल रहेगा, है ना, the cat cat licked its paw, अगर वो अपने पॉ को लिक कर रही है तो वो इट्स अपने, तो यहां पर क्या है, पोजेसिव प्रोनाउन है ना इट्स, कि उसका पॉ था, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए। और जो इट्स है तो ये कॉन्ट्रैक्शन है इट्स का, इट इज, है ना, या इट हैज, है ना, इट्स, ये एब्रीविएशन हम यूज कर रहे होते हैं एक फ्रेज की, जैसे it's raining, it is raining, देखो बारिश हो रही है, है ना, तो इट्स रेनिंग, इट्स रेनिंग, तो क्या इट इज रेनिंग का इट्स रेनिंग कर दिया है। तो it's amazing how the butterfly flaps its wings with such grace and beauty. तो क्या है, इट्स अमेजिंग, तो ये जो इट्स वाला ये क्या है, इट इज अमेजिंग, ठीक है ना, ये वाला इट्स है, ये क्या है, ये कॉन्ट्रैक्शन है इट इज का, ये इंट्रोड्यूस कर रहा है सेंटेंस को, और ये क्या दिखा रहा है, अमेजमेंट, है ना, it's amazing how the butterfly flaps its wings. अब ये फ्लैप कौन कर रहा है, ये जो बटरफ्लाई ये फ्लैप कर रही है, तो ये वाला इट्स क्या है, आई टी एस, ये वाला है पोजेसिव प्रोनाउन, ठीक है, ये इंडिकेट करता है कि जो विंग है वो किसको बिलोंग करते हैं, उस बटरफ्लाई को, जो इसको मतलब फ्लैप कर रही है, फ्लैप है ना, फ्लैप कर रही है अपने विंग्स को। तो ये है इट्स और आई टी एस के बीच में डिफरेंस। नेक्स्ट ये छोटे छोटे क्वेश्चन आते रहते हैं। Ideal processes and infrastructure limited Kasauli wants a project manager. तो इनको क्या चाहिए, प्रोजेक्ट मैनेजर चाहिए, चाहिए for an overseas project. The applicant is required to have, तो खुद बता रहे हैं क्या क्या चाहिए, गुड कम्युनिकेशन स्किल्स, ठीक है, managerial skills. Write a letter to apply for this job highlighting your eligibility. देखो जो ये शब्द होते हैं ना सारे ध्यान रखने, क्या क्या बोल रहे हैं, एलिजिबिलिटी बोल रहे हैं, स्किल बोल रहे हैं और स्ट्रेंथ बोल रहे हैं। तो क्या चीजें ध्यान रखनी है, पहले तो कौन सी प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट मैनेजर किसके लिए, ओवरसीज प्रोजेक्ट, ठीक है, क्या चाहिए, कम्युनिकेशन चाहिए, मैनेजमेंट स्किल्स चाहिए। तो हम और हम एलिजिबल है, स्किल है, हमारी स्ट्रेंथ्स क्या है, तो इसके आसपास ही होगी, जो इनको चाहिए वही बताएँगे, भाई साहब हमारे अंदर ये है। तो देखो नॉर्मली क्या है, आपको पहले अगर लेटर लिख रहे हो, हेडर बनाना होता है, इस सेक्शन में हम क्या करते हैं, कॉन्टेक्स्ट बनाने की कोशिश करते हैं, अपनी एसेंशियल इंफॉर्मेशन देते हैं कि अगर कल को पसंद आ गया तो मेरे से बात कहाँ करोगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अपना contact information, name, address, phone number, email हम टॉप में डालते हैं। कुछ लोग नहीं तो अपने नाम के नीचे डालते हैं, बट जनरली ये भी पैटर्न है। फिर डेट है ना, एम्प्लॉयर्स का कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन ये भी है ना, आपका नेम, पोजीशन, कंपनी एड्रेस, ये चीजें शुरू में चलती है, है ना। टॉपिक डलता है, सब्जेक्ट डलता है, है ना। फिर ये सैल्यूटेशन आपका, सैल्यूटेशन में नॉर्मली पर्सनलाइज ग्रीटिंग होती है, जो ये शो करे, मतलब कोशिश करो इस तरीके जिस बंदे के लिए कर रहे हो, ताकि उससे डिटेल एग्जैक्ट ना आपके अटेंशन टू डिटेल दिखती है इस चीज से। फॉर्मल ग्रीटिंग है ना, डियर है, है ना, हायरिंग मैनेजर या हायरिंग कमेटी, छोटी छोटी चीजें। अब यहाँ पर जो दिया एग्जैक्ट कोशिश करो। फिर एक इंट्रोडक्शन, शुरू में आप इंट्रोडक्शन दोगे और इंट्रोडक्शन कहीं ना कहीं फाउंडेशन रखती है। और वही ना, जैसे हम बात करते हैं कि रील देख रहा है कोई तो शुरू में उसका इंटरेस्ट बने, वैसे ही आपके लेटर में किसी का इंटरेस्ट बने तो उसके लिए आप अपने आप को पहले इंट्रोड्यूस करोगे, है ना, और पर्पस बताओगे कि भाई क्यों कर रहे हैं, पर्पस क्या है, आपने प्रोजेक्ट मैनेजर की पोजीशन के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। आप ये भी बता सकते हो कि आपको कैसे पता लगा इस जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में, है ना। फिर क्या है, फिर आप बॉडी में, अब पैराग्राफिंग में देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे पहले तो एलिजिबल हो कि नहीं हो, ठीक है, तो इनको बताओ, क्योंकि अगर एलिजिबल ही नहीं हो तो बाकी तो गप है, सबसे पहले ना एलिजिबिलिटी बताना कि रेलेवेंट एजुकेशनल बैकग्राउंड है या नहीं है, सर्टिफिकेशन है कि नहीं, कोई स्पेशल ट्रेनिंग है आपके पास, क्यों क्या क्या रहे हो मैनेजमेंट के लिए, तो क्या कोई प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का आपके पास कोई स्पेसिफिक एक्सपीरियंस है, है ना, कोई ट्रेनिंग है। फिर उसके बाद आपके स्किल्स और एक्सपीरियंस, पहली बात वो होगी, फिर स्किल्स, तो अपना एक्सपीरियंस प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में, कोई इंटरनेशनल ओवरसीज प्रोजेक्ट तुमने हैंडल किया हो, या कोई कम्युनिकेशन स्किल्स आपके अच्छे हैं, ठीक है, पास्ट रोल्स में आपने अच्छा काम किया है, उसकी डिटेल्स, और ये सब बनानी पड़ेगी, ठीक है। उन्होंने तो बस तीन लाइनें दी है, है ना, तो तोड़ के चीजों को फिर उसमें जैसे उन्होंने बोला ना स्किल्स के बारे में बताना है, तो छोटी छोटी चीजें, तो इस पे एम्फेसाइज करो अपनी मैनेजरियल स्किल्स के बारे में, team leadership, conflict resolution, decision making, है ना, और उसमें अपनी स्ट्रेंथ्स और कि आप सूटेबल क्यों हो। सबसे पहले बोला एलिजिबल है, दूसरी बात जो जॉब है उसके लिए मेरे पास क्या क्या है, और फिर तीसरी बात कि मैं स्ट्रेंथ, मेरी स्ट्रेंथ्स क्या है, मैं सूटेबल क्यों हूँ। कोई स्पेसिफिक स्ट्रेंथ जो आपको आइडियल कैंडिडेट बनाती हो, आप अडेप्टेबल हो, प्रॉब्लम सॉल्वर हो, कल्चरल सेंसिटिविटी है ओवरसीज प्रोजेक्ट के लिए, है ना। तो और इसमें अगर आप कर सकते हो कोई सक्सेसफुल प्रोजेक्ट जो आपने लीड किया हो आइडियल प्रोसेस ये इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड की अंडरटेकिंग के अंडर कुछ, या कोई उनके सिमिलर प्रोजेक्ट्स को स्टडी किया हो, कहीं पे आप रिलेट करते हो, ऐसी ऐसी चीजें भी ऐड की जा सकती है, है ना, कि वहां पर एक प्रोजेक्ट हुआ था, है ना, हमारी कंपनी तो इसलिए। और फिर आप कंक्लूजन में क्या करोगे, अब ये रीइटरेट करोगे कि आपका इंटरेस्ट इस पोजीशन के लिए, आप बिलीव क्यों करते हो कि आप बेस्ट फिट हो, है ना, और कि आप अवेलेबल हो इंटरव्यू के लिए, आप ईगर हो इंटरव्यू देने के लिए, आप इन प्रोजेक्ट्स के लिए ओपन हो, ये बातें लास्ट में करी जा सकती है। इस तरीके से कंक्लूड करके फिर एक कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर देते हैं हम, है ना, योर सिंसियरली, फिर आपका नाम, है ना, उस सिग्नेचर और नेम लास्ट में डाल दिया जाता है, ठीक है। तो एक स्ट्रक्चर थोड़ा सा देखना, हमेशा जब भी कुछ लिखने लगते हो ना, पहले सोच लो कि अच्छा क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, उस हिसाब से स्ट्रक्चर बनाया और फिर उसको जल्दी से लिख दिया। एक था आपका कि आपका आपने लैपटॉप खरीदा है भारत टेक्नोलॉजी से रामपुर हिमाचल प्रदेश, और उसमें बहुत सारे इश्यूज है regarding touch pad and speed, write a letter of complaint seeking a replacement और refund of refund of the money in about 300 words. तो आपने लिखना है, ठीक है। सबसे पहले वही हेडर, हेडर में क्या आप कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालते हो ताकि कल को कुछ पंगा होता है या कोई रिस्पॉन्स देना है तो वो आपको रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये, फिर आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में क्या क्या रहे, वही नेम एड्रेस है, फिर डेट, कंपनी का कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, फिर सैल्यूटेशन, है ना, कोई एक रिस्पेक्टफुल ग्रीटिंग, फॉर्मल है ना, तो वही कंपनी रिप्रेजेंटेटिव होगा, to whom it may concern होगा, फिर आप इंट्रोड्यूस करोगे तो इसमें क्या वो रीजंस बताने हैं कि लिख क्यों रहे हो, एसेंशियल डिटेल्स परचेज की वो स्टार्टिंग में बताई जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले पर्पस ऑफ कंप्लेंट है ना, आप क्यों कर रहे हो भाई, फाइल करने कंप्लेंट। फिर मेंशन करोगे वो प्रोडक्ट कब परचेज, देखो किसी को बोल रहे हो तो पहले बताना पड़ेगा ना कौन सा मॉडल है, कब खरीदा था, मेरे पास इनवॉइस नंबर है, फिर आप शुरू करोगे, है ना। वहां पर क्या है कि प्रॉब्लम की डिस्क्रिप्शन क्या है, क्लियरली डिस्क्राइब करो कि लैपटॉप में क्या दिक्कत हो रही है, भाई टच पैड में दिक्कत है, स्पीड में इश्यूज है। फिर इससे पहले कोई अटेम्प्ट रिजॉल्व करने का अगर आपने करा है बता दो। फिर इम्पैक्ट प्रॉब्लम का, अब आप ये भी बताओगे ना इससे आपका यूजेज पे एक्सपीरियंस कैसा रहा, है ना, आप आपको इनकन्वीनियंस हुई है, आप परेशान हुए हो, आप डिससेटिस्फाइड हो, है ना, वो बातें बताई जा सकती है। पहले प्रॉब्लम, फिर इम्पैक्ट ऑफ प्रॉब्लम, और फिर तीसरा कि मेरे को रेजोल्यूशन क्या चाहिए, क्लियरली बताओ कि क्या चाहिए, रिप्लेसमेंट चाहिए या रिफंड चाहिए, है ना, और जस्टिफाई करो रेजोल्यूशन नेसेसरी क्यों है, है ना। जैसे रिपीटेड इशू है बहुत, है ना, लॉस ऑफ ट्रस्ट हो जाता है रिलायबिलिटी पे प्रोडक्ट की। फिर कंक्लूड करो लास्ट में, है ना, अपना एक्सपेक्टेशंस उसको बताओ, है ना, और प्रॉम्प्ट दो सेटिस्फैक्टरी रिस्पॉन्स के लिए। आप यहाँ पर एक टाइम फ्रेम भी दे सकते हो उनको, या आप जितने में एक्सपेक्ट कर रहे हो कि भाई इतने रीजनेबल, लेकिन एक फर्म उसमें ना कि इतने टाइम फ्रेम में प्लीज आप इसको कीजिए। फिर कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर रहेगा, सिंसियरली और रिगार्ड्स यूज कर सकते हैं, फिर नीचे सिग्नेचर और अपना नाम, ठीक है, ये चीजें लिखी जा सकती है। फिर you are an assistant manager in Asian Machines Limited, your company wants to start a new manufacturing unit in Baddi, you are asked to make a survey and submit a feasibility report on this regard. आपको क्या करना है, फीजिबिलिटी रिपोर्ट बनानी। आपको बारे में बताया हुआ है, आप क्या हो, असिस्टेंट मैनेजर, और आपको एक नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बद्दी में शुरू करनी है, ठीक है। अब आपको इसके लिए फिजिबिलिटी रिपोर्ट बतानी है और रिपोर्ट के फॉर्म है ना, रिपोर्ट इन लेटर फॉर्मेट आपने भेजनी है। तो अपने हिसाब से रिलेवेंट डिटेल्स बनाओ। वही हेडर रहेगा, एक फॉर्मल टोन में आप एसेंशियल इंफॉर्मेशन दो, आपका कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन। अब यहाँ पर आपका, क्योंकि देखो पता है ना उन लोगों को आपके बारे में, तो अपना नाम, अपनी पोजीशन, कंपनी, अपना एड्रेस, है ना, कंपनी की वो कंपनी की जो हायर अथॉरिटीज है, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, डेट्स रहेगी, सब्जेक्ट रहेगा, सैल्यूटेशन, है ना, वो पर्सनलाइज्ड करो इसको। अगर आपको रिसिपिएंट का नाम पता है, नहीं पता है, है ना, डियर वो टाइटल। फिर आप इंट्रोडक्शन करो। तो यहाँ पर सबसे पहले इंट्रोडक्शन में हम क्या करेंगे, पर्पस बताएंगे, है ना, क्या था कि सबमिशन करना है फिजिबिलिटी रिपोर्ट का, एक नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का बद्दी में। आउटलाइन करो जो स्कोप है सर्वे का जो कंडक्ट किया।
है ना। तो बेसिक एक आउटलाइन सा दोगे कि हमने ऐसे ऐसे किया। फिर आप इसके अंदर अब आप अपनी रिपोर्ट दोगे। रिपोर्ट क्या है, सबसे पहले लोकेशनल एनालिसिस करो कि ज्योग्राफिकल और लॉजिस्टिक एस्पेक्ट्स कैसे हैं, है ना, सूटेबिलिटी बद्दी की कैसी है उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को बनाने के लिए, असेसिबल है, सप्लायर्स मार्केट के नजदीक है, ठीक है। तो एक लोकेशनल एनालिसिस, फिर आपका रिसोर्स अवेलेबिलिटी कि जो नेसेसरी रिसोर्स चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, लेबर चाहिए, यूटिलिटीज चाहिए, वो है कि नहीं, है ना। कॉस्ट वैल्यूएशन करोगे भाई कितना पैसा लगेगा इस जगह पर। फिर साथ में एक मार्केट असेसमेंट किया जा सकता है, पोटेंशियल मार्केट उस बद्दी में उसके आसपास कंपनी के प्रोडक्ट्स के लिए है कि नहीं है, क्या पोटेंशियल चैलेंजेस हो सकते हैं, क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती है, इन चीजों का ध्यान देंगे। और रिपोर्ट में हम क्या देते हैं, लीगल एस्पेक्ट, लीगल और एनवायरमेंटल कंडीशन। तो कोई भी लीगल रिक्वायरमेंट स्टेट की क्या है, रिस्ट्रिक्शंस अगर कोई स्टेट लगाती है यूनिट को बनाने के लिए, कोई एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट करने की जरूरत है, कोई कंप्लायंसेस जरूरी है, किसी डिपार्टमेंट के अंडर वो होगा, ये बात। और फिर फाइनली आपकी रिकमेंडेशन या कंक्लूजन, तो जो भी आपकी की फाइंडिंग्स है वो आपने बतानी है, और क्लियर रिकमेंडेशन कि प्रोसीड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये इन दोनों में से एक स्टैंड लेना है, क्योंकि आप रिपोर्ट दे रहे हो ना, है ना, तो आपको एक स्टैंड लेना पड़ेगा इसमें। और फिर वही कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर रहेगा, सिंसियरली बेस्ट रिगार्ड्स, लास्ट में नाम, सिग्नेचर, है ना, ऊपर सिग्नेचर करते हैं, नीचे नाम लिखते हैं, ठीक है। एक है the NSS unit of your college organised a community outreach programme. College में कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम हुआ, आपने मैनेज किया सारा टूर, आप कौन थे, स्टूडेंट कोऑर्डिनेटर। तो एक रिपोर्ट लिखनी है सूटेबल फॉर्मेट में, और किसको सबमिट करनी है, प्रिंसिपल को, ठीक है। क्लियर है, प्रिंसिपल को आपने ये इंफॉर्मेशन देनी है। रिपोर्ट लिखनी है, सिमिलर रहेगा, है ना, हेडर, एक टोन और कॉन्टेक्स्ट, तो टाइटल रिपोर्ट का ना, टाइटल डालते हैं रिपोर्ट ऑन, हमारा क्या है यहाँ पर एनएसएस, है ना, एक कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम हुआ था। फिर आप अपनी पोजीशन लिखेंगे, कौन सबमिट कर रहा है और वो कौन है, स्टूडेंट्स कोऑर्डिनेटर है, और कब सबमिट कर रहा है, डेट ऑफ सबमिशन जाएगा। फिर प्रिंसिपल को एड्रेस करेंगे, इसमें क्लियर है तो formality respect, respected principal sir, to the principal, ठीक है। फिर इंट्रोडक्शन शुरू करेंगे, तो एक ब्रीफ बैकग्राउंड है ना कि पर्पस क्या है, आप क्या इन्फॉर्म कर रहे हो, आप कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम के बारे में बताओगे, ठीक है। फिर यहाँ पर अपना एनएसएस, तो एनएसएस यूनिट, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, फिर कहाँ हुआ, डेट और लोकेशन कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम की, ये बताओगे। फिर ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, है ना, तो क्लियरली स्टेट करना है गोल और ऑब्जेक्टिव आपके कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम के क्या थे।
और फिर उस गोल के बाद प्रोग्राम में क्या हुआ, ठीक है, तो उसकी डिस्क्रिप्शन देनी है कि क्या-क्या एक्टिविटीज कैरी आउट की गई, एनएसएस का रोल क्या था, बाकी पार्टिसिपेंट्स का रोल क्या था, कोई भी कोलैबोरेशन किसी लोकल ऑर्गेनाइजेशन के साथ हुई हो, किसी कम्युनिटी लीडर के साथ हुई हो, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कि लोगों ने कैसे किया, क्या किया, तो प्रोग्राम की एक प्रॉपर डिटेल। और फिर पार्टिसिपेंट्स की डिटेल कि भाई कौन-कौन थे, स्टूडेंट्स थे, फैकल्टी थी, कोई लोग थे वहाँ के लोकल कम्युनिटी मेंबर्स, है ना, कोई गेस्ट स्पीकर आया था, कोई नोटेबल अटेंडी वहाँ पर था, कोई ऐसा बड़ा आदमी, उसके बारे में बताना है। और फिर आउटकम्स, है ना, कि इम्पैक्ट क्या रहा जो हमने काम किया, है ना, तो इसमें आउटकम्स क्या-क्या रहे, मेजर अचीवमेंट्स क्या थी, और एक कि उसमें फीडबैक्स क्या रिसीव करे हमने कम्युनिटी के पार्टिसिपेंट्स। अब ये भी बता सकते हो कि जो लोग आए उन्होंने क्या फीडबैक दिए, वो क्या परसीव करते हैं कम्युनिटी के बारे में, ये चीजें लिखी जा सकती है। और फिर क्या हम लास्ट में चैलेंजेस फेस्ड भी डाल सकते हैं, हमने क्या चैलेंजेस फेस किए जब वो प्रोग्राम चला रहे थे, तो जो इश्यूज एड्रेस हुए हैं वो। फिर आप कंक्लूजन और रिकमेंडेशंस दे सकते हो कि आप सक्सेस के बारे में बताओगे अगर कंक्लूड करो कैसे अच्छा हुआ, और कुछ रिकमेंडेशन भी दे सकते हैं कि सर फ्यूचर में अगर ऐसा करना है तो फिर इन चीजों का हमको ध्यान रखना चाहिए। हाँ, लास्ट में एक आप एक्सप्रेस ग्रेटिट्यूड दोगे कि सर, है ना, it's your sincerely thank you करते हो, और फाइनली सिग्नेचर करोगे, है ना। नॉर्मली जो सिग्नेचर है इससे क्या होता है, एक ऑथेंटिफिकेशन आती है कि ऑथेंटिक है, आपने उसको अपने हाथ से साइन किया है, ठीक है। देखो पैसेज है, पैसेज क्या कहता है, read the passage carefully and answer the question that follow. तो क्या कह रहे हैं, while the previous decade of UN, UN frame, UNFCCC क्या है, UN framework convention on climate change, है ना। ये क्या कर रहे हैं, ये नेगोशिएशन हो रही है, fail to deliver effective and equitable climate action. क्या कह रहे हैं, ये फेल कर गया है, जो इक्विटेबल एक्शंस है, क्लाइमेट एक्शंस नहीं हो रहे हैं। इस साल की कॉन्फ्रेंस जो कोप 28 हुई थी कहाँ, यूएई में, ये यूनिक अपॉर्चुनिटी है किस चीज के लिए, मूव करना फ्रॉम एम्प्टी प्रोमिसेस। तो अभी तक क्या कह रहे हैं कि जी एम्प्टी प्रोमिसेस से रियल एक्शन की तरफ मूव करने की ये एक बड़ी यूनिक अपॉर्चुनिटी है। यहाँ real action on climate change क्या रिक्वायर करता है, प्रैग्मेटिज्म। हमको प्रैग्मेटिक होना पड़ेगा। It would centre the specific, अब देखो क्या है प्रैग्मेटिज्म की बात है, अब ये कह रहा है कि it would centre the specific needs of energy poor countries in the global south. Global south किसके लिए शब्द यूज करते हैं, जो डेवलपिंग कंट्रीज है उनके लिए ग्लोबल साउथ शब्द यूज करते हैं। तो ये सेंटर कहाँ करेगा, जो एनर्जी पुअर कंट्रीज है ग्लोबल साउथ की। क्या रिकॉग्नाइज करेगा कि एनर्जी ट्रांजिशन हो रहा है, ठीक है ना। ये रिकॉग्नाइज करना कि एनर्जी ट्रांजिशन कैसे हो रहा है, for much of the world is just, कैसा ट्रांजिशन कह रहे हैं, in which legacy fuel, legacy fuel क्या होता है, जो आज तक चले आ रहे फ्यूल है, है ना, are both rendered more efficient, जो आज तक के फ्यूल्स है उनको कैसा करना, उनको ज्यादा एफिशिएंट बनाओ ताकि कम लगे, ठीक है, and use to finance the scale up of renewable, जो हमारे रिन्यूएबल है उनको स्केल अप करना है। लेगेसी फ्यूल हम तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि ट्रांजिशन करना है वर्ल्ड का, कहाँ से, a transition in which legacy fuel जो है उनको रेंडर कर रहे हैं ज्यादा एफिशिएंट, और जो इससे पैसा आ रहा है उसको कहाँ लगा रहे हैं, रिन्यूएबल को इंप्रूव करने के लिए। तो sermonizing COP presidencies have rarely understood the basic needs, है ना। तो अगर आप कोप में अभी तक देखें जो प्रेसिडेंसीज जो है, जो हेड कर रहे हैं, उन्होंने रेयरली समझ पाए हैं जो नीड डेवलपिंग वर्ल्ड की, जो कंसेप्ट है ग्रीनर कैपिटल, ये इंपॉर्टेंट है, ग्रीन कैपिटल्स बनाना। एक सिमिलर प्रैग्मेटिक यहाँ पर क्लाइमेट सोल्यूशन की बात हो रही है। ग्लोबल साउथ ये क्या रहेगी, किसको प्रायोरिटाइज करना है, एंटरप्राइज को स्प्रेड करना, है ना, एंटरप्राइज को फैलाना एक सोल्यूशन की तरह, and of technology as per the estimates except two, सिर्फ दो कंट्रीज के अलावा जितने भी डेवलप्ड नेशंस है, है ना, उन्होंने नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन को मीट नहीं किया, दे फेल्ड। हर एक कंट्री क्या बताती है, INDC intended nationally determined goals contributions की हम इतना अपना जो, जो हम पोल्यूशन कर रहे हैं उसको कम करेंगे, हम कैसे क्लाइमेट चेंज को कम करने के लिए कौन-कौन से स्टेप्स लेंगे। तो सिर्फ जो ये टारगेट्स बताती है हर कंट्री, तो सिर्फ दो ही डेवलप्ड नेशंस है, है ना, तो एक्स, तो एक्सेप्ट टू, सिर्फ दो नहीं करे, बाकी सब फेल कर गए जो उन्होंने बोला था उसको पूरा करने में। तो रियलाइज करना चाहिए जो क्लाइमेट फाइनेंस है ये भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, जो एमिशन टारगेट है, है ना, हर एक कंट्री के एमिशन टारगेट है, इसके साथ हमारी क्लाइमेट फाइनेंसिंग ये भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये भी इंपैक्ट करती है क्लाइमेट चेंज को। और कोप अट्ठाईस कब आ रही है, it is coming at the time when there is already momentum around global south. Already हमारे साउथ में क्या-क्या चीजें चल रही है, हम लोग मल्टीलेटरल कोऑपरेशंस कर रहे हैं ग्लोबल साउथ में। It is significant to note that inclusion of Green Development Pact in New Delhi leaders, है ना, हुआ है declaration. New Delhi Declaration creates a cohesive narrative around climate action as a catalyst for sustainable and inclusive growth. क्या हमारे यहाँ पर हमने दिल्ली में ऐसा किया है ना, वही ये क्या कह रहे हैं कि कुछ ऐसे चेंजेस आ रहे हैं, इंक्लूजन है ग्रीन डेवलपमेंट पैक्ट का जैसे, तो यहाँ से क्या हो रहा है, ग्लोबल साउथ में मल्टीलेटरल कोऑपरेशंस हो रही है, और इससे क्या हो रहा है, सस्टेनेबल और इंक्लूसिव ग्रोथ होगी। हमने priority action areas coming year के लिए इनिशिएट किए, हाईलाइट किए हैं। किस चीज के लिए इंपॉर्टेंट है ये जो कमिंग एरियाज में हाईलाइट करे हैं प्रायोरिटी एक्शन, ताकि हम, है ना, रिड्यूस कर सके जो कॉस्ट है डेवलप करने की ग्रीन कैपिटल, है ना। इसके लिए क्लाइमेट फाइनेंस की जरूरत है, पैसे दिए जाएं क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करने के लिए। The world should look forward किस चीज के लिए, इंस्टीट्यूशनलाइज करे क्लाइमेट एक्शन और क्रिएट क्या करे, line of funds for green transition, funds को लाना। There is a need to be, है ना, there is a need to be a platform to underscore the repercussions of climate change. क्या जरूरत है, है ना, एक जरूरत है अंडरस्कोर करना जो भी रिपरकशंस है क्लाइमेट चेंज की, उसको समझना और फिर उनको खत्म करना, कम करना, उसको अंडरस्कोर करना। कैसे होगी? इनोवेशन इन क्लाइमेट टेक्नोलॉजीज, कहाँ? ग्लोबल साउथ। तो नई नई इनोवेशन को एनकरेज करो, है ना। कैसे? इफेक्टिव नॉलेज शेयरिंग, आपस में हम क्या करेंगे, नॉलेज को शेयर करें और सफिशिएंट फंड्स दें ग्रीन प्रोजेक्ट्स को सपोर्ट करने के लिए। जितनी भी मोनोपोलीज है यहाँ पर, किस चीज के लिए? ग्रीन टेक्नोलॉजी, ग्रीन एनर्जी। होता है ऐसा? अभी भी सोलर में हमको इशू क्यों आ रहा है? हमारे पास सस्ते पैनल्स बनाने के लिए टेक्नोलॉजी नहीं है इतनी, ठीक है ना। तो वहीं तो हम क्या कह रहे हैं, जो मोनोपोलीज है ग्रीन टेक्नोलॉजी के ऊपर, कुछ ही कंट्रीज के पास सारी नॉलेज होती है, असेसिबिलिटी जो ग्रीन है ना, तो यहाँ पर ये असेसिबल होनी चाहिए ग्रीन एनर्जी के लिए जितने भी, ताकि जो ग्रीन फ्यूचर है कोप 28 का एक आइडियल स्टार्टिंग पॉइंट हो सके ग्लोबल कम्युनिटी के लिए और सोल्यूशन हमारे क्लाइमेट के जो चैलेंजेस है इनके लिए, ठीक है। तो कोप 28 के बारे में बात हो रही है, यहाँ पर हमारे पास जो सिचुएशंस है, है ना, जो हम कर सकते हैं इसके बारे में बात हो रही है। तो उनसे क्वेश्चन पूछे, mention four aspects of pragmatic climate action. इसमें से चार एस्पेक्ट ऐसे बताओ जिसमें हम प्रैग्मेटिकली क्लाइमेट एक्शन कर सकते हैं, किन किन एरियाज में कर सकते हैं। पहला हमने देखा कि नीड्स जो है एनर्जी पुअर कंट्रीज के ग्लोबल साउथ में, है ना, उनकी अपनी नीड्स है, अपने चैलेंजेस है, उस पर फोकस करना चाहिए। दूसरा, एनर्जी ट्रांजिशन एक ग्रेजुअल प्रोसेस की तरह समझना चाहिए, है ना। जैसे लेगेसी फ्यूल की बात हुई थी, लेगेसी फ्यूल से रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जाना, लेगेसी फ्यूल्स की एफिशिएंसी बढ़ाना और उससे जो पैसे आ रहे हैं उसको कहाँ, रिन्यूएबल एनर्जी में लगाना, ठीक है। तो एक ट्रांजिशन फेज रिक्वायर कर रहा है एफिशिएंसी और इंप्रूवमेंट करंट फ्यूल्स और इन्वेस्टमेंट में, ठीक है, तो ये एस्पेक्ट रहेगा। फिर प्रायोरिटाइज करना एंटरप्राइजिंग सॉल्यूशन और टेक्नोलॉजी ग्लोबल साउथ में जैसे हम बात कर रहे हैं, तो इसमें जो क्लाइमेट फ्रेंडली टेक्नोलॉजी, हम क्या कह रहे हैं, जो क्लाइमेट फ्रेंडली सोल्यूशन है ग्लोबल साउथ को नहीं मिल पा रहे, मोनोपोली हुई हुई है डेवलप्ड कंट्रीज की, उसको चेक करना और क्लाइमेट फाइनेंस, ये बात देखी थी हमने, पैसा जरूरी है, तो एक्नॉलेज करना कि फाइनेंशियल सपोर्ट जरूरी है, है ना, मीट करने के लिए जो भी एमिशन टारगेट्स है इनको एड्रेस करना, टेक्नोलॉजी दो, पैसा दो, है ना। इसके अलावा है ना ये ट्रांजिशन को रिकॉग्नाइज करना और जो हमारी कंट्रीज है डेवलपिंग कंट्रीज उनकी नीड्स को समझना, ये क्लाइमेट एक्शन के लिए जरूरी है। What does breaking monopolies signify in the context of the passage? तो ब्रेकिंग मोनोपोलीज क्या है, किसके कॉन्टेक्स्ट में है, किसके पास है डोमिनेंस, टेक्नोलॉजी की डेवलप्ड कंट्रीज। तो वही है डोमिनेंस ऑफ फ्यू एंटिटीज, जो भी हमारे कुछ नेशंस है उनके पास टेक्नोलॉजी की डोमिनेंस है, ठीक है। उस टेक्नोलॉजी को क्या बनाना है, अफोर्डेबल बनाना है, एक्सेसिबल बनाना है, है ना। कोई बना लेता है टेक्नोलॉजी तो वो क्या कर देते हैं, पेटेंट ले लेते हैं, तो फिर सबको नहीं पहुँच पाती, तो वो मोनोपोली है, ठीक है। लिमिटेड कंट्रीज के पास ये है ना, क्यों वो डेवलप्ड है, वो रिसर्च और डेवलपमेंट में खर्चा कर सकते हैं, तो उस मोनोपोली को खत्म करना है। What do you infer from the term cohesive narrative in the passage? एक कोहेसिव नैरेटिव रेफर किया गया है, ये किसको है, ये रेफर किया जा रहा है यूनाइटेड और कंसिस्टेंट अप्रोच या स्टोरी, ये किसके कॉन्टेक्स्ट में है, यहाँ पर ये इंप्लाई कर रही है एक हार्मोनाइज्ड और कम, एक अंडरस्टैंडिंग अगर हम देखें ना, collective understanding strategy climate action के लिए जरूरी है। हम क्या चाहते हैं, सस्टेनेबल और इंक्लूसिव ग्रोथ हो, ठीक है। तो वो ग्रीन डेवलपमेंट पैक्ट्स अगर होंगे तो ये सारा मिला के वो कोहेसिव नैरेटिव बनता है। Which word in the passage is synonym of important? तो इंपॉर्टेंट पैसेज में कौन सा है, सिग्निफिकेंट, है ना, सिग्निफिकेंट शब्द यूज किया गया है इंपॉर्टेंट के लिए। Which word in the passage is antonym of frequently? Frequently का यहाँ पैसेज में रेयरली है, ठीक है ना, फ्रीक्वेंटली और रेयरली शब्द यूज किए गए। Which of the following is not relevant? इनमें से कौन सा रेलेवेंट नहीं है? UNFCCC hasn't been able to result in effective climate action, है ना। क्या ये बात कह रहे हैं ना, स्टार्टिंग में बात कही है कि पूरी तरह से इतना इफेक्टिव नहीं हुआ है। Global South is bound to be fully developed after COP 28, कि कोप 28 के बाद ग्लोबल साउथ फुल्ली डेवलप हो जाएगा, क्या ऐसी कोई बात कही है? देखो अपॉर्चुनिटी तो कही है, बट फुल्ली डेवलपमेंट का मतलब तो ऐसा हो गया ना, बिल्कुल ही डेवलप हो गया सभी चीज, नहीं, ये बात नहीं है। Equitable climate action is necessary for green future, ये बात कही है, है ना। इक्विटेबल क्लाइमेट एक्शन नेसेसरी है फ्यूचर का, ये बात कही है। और many failed in meeting their nationally determined contribution NDC पा रहे हैं, ठीक है, इस चीज को भी कहा गया है। इन चार ऑप्शंस में है ना, जो सबसे ज्यादा ऐसे इलॉजिकल लग रही है वो क्या है कि global south is bound to be successfully developed after COP 28, है ना। तो ऐसा बाउंड टू बी कहीं नहीं कहा है, फुल्ली डेवलप्ड ये बात, ये स्टेटमेंट रेलेवेंट नहीं, ठीक है ना। हाँ, ग्रोथ होएगी, ऑनगोइंग चैलेंजेस है, है ना, टारगेटेड एफर्ट्स रहेंगे। अगला पैसेज देखते हैं। Most scientists will agree about which explanation are good ones and which are not. ठीक है, तो साइंटिस्ट किस पे कर रहे हैं agree? The trouble comes when we make serious attempts to express precisely the standards they implicitly employ and to find generous general features common and distinctive of good scientific explanations. तो क्या कहा जितने भी साइंटिस्ट है वो एग्री करेंगे किसके बारे में, है ना, एक्सप्लेनेशन अच्छी है या नहीं है। ट्रबल कब आता है? जब सीरियस अटेम्प्ट्स की जाती है प्रिसाइजली ये बताने की, है ना, जो स्टैंडर्ड है, है ना, इम्प्लिसिटली जो एम्प्लॉय किए जा रहे हैं किसको, कॉमन फीचर्स को, और डिस्टिंक्टिवली जो गुड है साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन उनके लिए। We may all agree that such explanation must involve law. ये बात ठीक है, लंबे टाइम जो चीज चलनी चाहिए उसमें लॉ होनी चाहिए, but to exact degree of involvement कहाँ है ऑफ लॉ, एक्सप्लिसिट पार्टिसिपेशन। ठीक है, तो यहाँ से start, exact degree of involvement है लॉ का, explicit participation, implicit backing. Explicit क्या होता है? जो दिखे, है ना, जैसे एक्सप्लिसिटली कुछ। इम्प्लिसिट क्या होता है? जैसे ना एक्सप्लिसिटली मैं वहाँ भाग रहा था, इम्प्लिसिटली मेरे दिमाग में क्या चल रहा था, या एक्सप्लिसिटली मैंने किसी को गिफ्ट दिया, इम्प्लिसिटली क्यों दिया, इम्प्लिसिट तो मेरी इंटेंशन होगी ना। तो इम्प्लिसिट, एक्सप्लिसिट क्या है? पार्टिसिपेशन होना चाहिए लॉ का, और इम्प्लिसिट बैकिंग, और something is between is open to dispute. तो ये क्या है? This is open to dispute. And then there is the problem of telling scientific laws from other sorts of non explanatory generalization. तो एक तो लॉ वाली साइड, दूसरी कहाँ से होगी? साइंटिफिक लॉज को नॉन एक्सप्लेनेटरी जनरलाइजेशन कर रहे हैं और सॉर्टिंग कर रहे हैं। वाई द एक्सप्लेन, है ना, why the former explain when the latter do not. तो एक को एक्सप्लेन कर रहे हैं, फॉर्मर को एक्सप्लेन कर रहे हैं, लैटर को नहीं कर पा रहे हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है ये किसको इन्वॉल्व, टर्न आउट किसको इन्वॉल्व कर रही है? जो फिलोसफर की मिस्ट्री है। फिलोसफर की मिस्ट्री क्या है? Whether there are real necessities in nature. क्या नेचर में सच में नेसेसिटीज है? If there are no such necessities, अगर ऐसी कोई नेसेसिटी नहीं है, it becomes hard to see what explanatory content laws have over what we what we such mercy accidental generalization. तो क्या है, एक एस्पेक्ट क्या बोला, एक नॉन नेसेसिटी, एक नेसेसिटीज, अगर नेसेसिटीज नहीं है तो क्या एक्सप्लेनेटरी कंटेंट हम दे रहे हैं किसके लिए? ये जो मर्सी एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन जो हम कर रहे हैं। If law do not have the kind of necessity which makes them explanatory, law कैसी है, है ना, कि उसके अंदर नेसेसिटी नहीं है कि हम उसको एक्सप्लेन करें या उसको एक्सप्लेनेटरी बनाएँ। इट इज नॉट प्रॉपर्टी, है ना, they openly manifest for all to recognise. तो ये कैसी है, ये क्यों ऐसा क्यों हो रहा है कि वो एक्सप्लेनेशन नहीं आ पा रही है? अगर हम कहें ना जो एक्सीडेंटल जनरलाइजेशंस क्यों हो रही है, लॉ नहीं नेसेसिटेट कर रही है कि उसको एक्सप्लेनेटरी किया जाए, क्यों ना, it is not properly property they openly manifest for all to recognise. तो इसमें क्या कह रहे हैं हम कि वो रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहे। Indeed there is the fundamental problem of telling how close your best guesses are to the law of the nature. इन सब में हम कर क्या रहे हैं, इन सब के अंदर एक तरह से बेस्ट गेस करने की कोशिश कर रहे हैं। कर क्या रहे हैं जब हम एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं कि जो लॉ ऑफ नेचर है, उसको बेस्ट गेस करने की कोशिश, जब न्यूटन ने बोला होगा ग्रेविटी है, है ना, तो क्या वो एक्सप्लेनेशन वही है ना, नेचर में ऑलरेडी कुछ हो रहा है, तो इन सब में है क्या, जो नेचर के फिनोमिना है उसको हम एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, है ना। सेब गिरा, अब जब सेब गिरा वो बोल रहे हैं इसको खींचा धरती ने, अब वो जो फोर्स है वो ग्रेविटी है, फिर धीरे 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 उसकी एक्सप्लेनेशन आ रही है। तो वही जो लॉज ऑफ नेचर है, unless we can tell we will have no basis on which to say whether any of our putative explanation do more than merely reduce temporary onslaught of curiosity. तो इसमें है क्या, जब तक हमको एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं आती तो तब तक हम क्या कर रहे हैं, टेम्परेरी जो हमारी क्यूरोसिटी है उसको एक एक्सप्लेनेशन से खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या है, attempts to avoid many of these problems, है ना। हम क्या करते हैं, अटेम्प्ट की तरह है कि अवॉइड करने की कोशिश कर रहे हैं हम प्रॉब्लम्स को। कैसे, अपनी अटेंशन को हम टर्न कर रहे हैं by turning attention from laws, laws से हटा के किसको कर रहे हैं, से cause as the bearer of explanatory power of science. तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, अपना टर्न कर रहे हैं अटेंशन लॉज से कॉजेज पर, और बियरर एक्सप्लेनेशन जो हम पावर की कह रहे हैं यहाँ पर ना, bearer of explanatory power of science will be not only availing but rather ironical. तो ये कैसा होगा, आयरॉनिकल हो जाएगा, अनवेलिंग है ना, अनवेलिंग नहीं आयरॉनिकल है। For it was to laws that the logical empiricist appealed in order to avoid traditional problems. तो ये है लॉज को लॉजिकल एम्पिरिसिस्ट अपील करते हैं रादर देन किसको। नॉर्मली uh, पहले क्या था, कॉज एंड इफेक्ट की बात करते हैं ना, अदरवाइज क्या है, कॉजेशन का एक दे देते हैं हम कि कॉज, एक कॉज एक रीजन दे रहे हैं हम जो कॉजेशन है। जैसे they hope to treat the problem of what cause necessitation consist in. तो यहाँ क्या कह रहे हैं, जैसे एक एग्जांपल दे रहे हैं, they hope to treat the problem जो है, है ना, प्रॉब्लम क्या थी, what causal necessitation consist in, जो कॉज हो रहा है, जो कॉज है वो जरूरी क्यों है, जो कॉजल नेसेसिटेशन है उसके अंदर क्या-क्या चीजें कंसिस्ट होती है। ये अगर हम बात कर रहे हैं problem for an account of the difference between general law and accidental generalization. तो इसको किससे अकाउंट कर रहे हैं, एक तरफ हम जनरल लॉज बना रहे हैं और दूसरी तरफ एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन। एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन क्या होता है, ऐसा यहाँ होता है, ठीक है ना। जैसे हमारे नहीं होता, पांग पे जब चलते हो तो फिसल जाते हैं, शान पे चलते हो तो फिसल जाते हैं, क्या है, अब जनरलाइजेशन कर दी हमने, ये हो ना, बार बार हो रहा है तो जनरलाइजेशन। एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन क्या है कि हमने, हमको कोई चीज लगी, हमने उसको जनरलाइज कर दिया एक्सीडेंटली, है ना। पर ये जो दो चीजें, दो प्रॉब्लम्स है, है ना, एक तरफ हम क्या देख रहे हैं, है ना, कि नेसेसिटेट क्या कर रहा है ना, कॉजल नेसेसिटेशन, और दूसरी तरफ एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन। तो यहाँ पर this turn out to be the same, it is all, तो सेम कैसे, it is also argued that.
Must ultimately show that scientist description of reality is not just true, है ना। इसमें ओवरऑल क्या बात हो रही है एक्सप्लेनेशन में कि सिर्फ साइंटिस्ट की ही जो रियलिटी है लॉजिकली जो है, है ना, obviously reality is not just true but necessarily logically true, ठीक है ना, जो एक्सप्लेनेशन हम दे रहे हैं। तो that the way the world is the only way it could be, जब हम ये बात करते हैं world is the way it could be, we have a good reason to think that any attempt to establish such a conclusion is bound to fail. कब फेल करेगा? अगर हम ये मान के चल रहे हैं the world is the only way it could be, this is the way it could be. अगर हम सिर्फ ये ले, मतलब यहाँ से अगर हम स्टार्ट कर दें, ऑब्वियसली एक्सप्लेनेशंस आ जाएँगी, बट इससे होना क्या है, we are bound to fail अब एक्सप्लेनेशन देने में। Indeed where it is to succeed we would be hard pressed to explain much of the fallible and self correcting character of scientific knowledge. कहाँ सक्सीड करेंगे, है ना, जब हार्ड प्रेस्ड होंगे एक्सप्लेन करने के लिए किस चीज को, कि फैलेबल है चीजें और करेक्ट कर, जो ना वही सेल्फ करेक्टिंग नेचर है साइंटिफिक नॉलेज का। अदरवाइज तो क्या हो गया, एक एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन कर दिया और उसका रीजन दे दिया। बट जब हम ये सेल्फ करेक्टिंग कैरेक्टर के बारे में सोचेंगे साइंटिफिक नॉलेज की, फिर है ना हमारे एक डेवलपमेंट होगी। तो इस पैसेज में क्वेश्चन क्या था, describe the general concern in defining a good scientific explanation. तो एक जनरल कंसर्न क्या है, है ना, जनरल कंसर्न अगर आप अगर देखोगे तो एक डिफिकल्टी है। डिफिकल्टी क्या है कि आप प्रिसाइजली नहीं डिफाइन कर पा रहे हो, एग्री नहीं कर पा रहे हो जो स्टैंडर्ड्स है और डिस्टिंक्टिव फीचर है किस चीज के अंडर, एक अच्छी साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन के अंडर। एक सच्ची साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन क्या है, उसको प्रिसाइजली कैसे डिफाइन किया जा सकता है, क्या उसकी स्टैंडर्ड्स है और क्या उसकी डिस्टिंक्टिव फीचर्स है। ठीक है, यहाँ पर डिबेट क्या है, देयर इज अ डिबेट किस चीज पे, ये एक्सटेंट क्या है, laws should be involve in this explanation. यही है ना कि कितना लॉ को इन्वॉल्व करें, और दूसरा कि कैसे डिफरेंशिएट करें साइंटिफिक लॉज को नॉन एक्सप्लेनेटरी जनरलाइजेशन से, जो हम एक्सीडेंटल जनरलाइजेशंस कह रहे हैं, नॉन एक्सप्लेनेटरी है ना वो। फर्दर मोर यहाँ पर ये इशू किसको इन्वॉल्व करता है, जो फिलोसफिकल क्वेश्चन है, क्या कि जो एग्जिस्टेंस है, है ना, और existence of real necessities in the future, in the nature, कि सच में नेसेसिटी क्यों है, उसकी जरूरत क्यों है, ठीक है ना, ये समझना, ये आपका एक जनरल कंसर्न है जो आप डिफाइन कर रहे हो एक अच्छी साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what issues does the writer foresee if there are no real necessities in the nature? अगर रियल नेसेसिटी नहीं है तो राइटर क्या इश्यूज को फोर्सी कर रहा है? अगर कोई रियल नेसेसिटी नहीं है नेचर में तो क्या हो रहा है? चैलेंजिंग हो रहा है किस चीज को डिटरमाइन करने के लिए? जो एक्सप्लेनेटरी पावर है साइंटिफिक लॉज की, किसके ऊपर? एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन के ऊपर। बिना नेसेसिटीज की जो डिस्टिंक्टिवनेस है, सिग्निफिकेंस जो हम लॉज की कह रहे हैं, वो किस चीज में एक्सप्लेन करना नेचुरल फिनोमिना को, क्यों ये? क्योंकि क्वेश्चनेबल बन जाता है। और ये क्या अंडरमाइन कर रहा है? जो हमारी साइंटिफिक एक्सप्लेनेशंस की फाउंडेशंस है, ये उसको अंडरमाइन करने लग जाता है। इसीलिए ये इशू बन जाता है जो राइटर फोरसी कर रहा है कि अगर कोई रियल नेसेसिटी नहीं होगी नेचर में तो ये इश्यूज आएंगे। What difference do you infer between scientific laws and accidental generalization? आपको क्या लगता है दोनों के बीच में क्या फर्क है? साइंटिफिक लॉज क्या है हमारा, अगर हम देखें तो ये क्या है, ये इंप्लाई कर रहा है कोई भी नेसेसिटी है जो अगर हम एक्सप्लेनेटरी किसी भी चीज को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं तो जो फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग दे रहा है नेचुरल फिनोमिना को, वो एक साइंटिफिक लॉ है। इन कॉन्ट्रास्ट एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन क्या है, यहां पर वो नेसेसिटी लैक करती है, ये उसको इसीलिए लेस सिग्निफिकेंट बनाता है जो भी नेचर की अकरेंसेज है उसकी एक्सप्लेनेशन को। पहला क्या, फॉर्मर एसेंशियल देखा जाता है, फाउंडेशनल देखा जाता है, और लैटर जो है हमारा ये कैसा है, कोइंसिडेंटल है, लेस इंफॉर्मेटिव है, जो दिखा उस हिसाब से बोल दिया, एक्सीडेंटली है, ठीक है ना। पर पहला कैसा है, ये आपका एसेंशियल है ना, फाउंडेशनल है साइंटिफिक लॉज, एक्सीडेंटल जनरलाइजेशन है ना, कोइंसिडेंटल और इंफॉर्मेटिव है। फिर वर्ड पैसेज में सिनोनिम कौन सा है, ओवर्ट का, है ना। ओवर्ट क्या होता है, छुपा के करना, एक्सप्लिसिट दिखा के, है ना, एक्सप्लिसिट इम्प्लिसिट, वही ओवर्ट कोवर्ट ना, एक ओवर्ट है एक कोवर्ट, तो यहाँ explicit. Which word in the passage is antonym of permanent? Permanent क्या है, जो हमेशा रहे, टेम्परेरी थोड़े टाइम के लिए जो होता है, ठीक है। फिर make two sentences using the phrasal verb consisting in, consist in, ठीक है। तो कंसिस्ट इन जो फ्रेजल वर्ब है उसके ऊपर दो सेंटेंसेस बनाने हैं और ये पैसेज से सेंटेंस रिपीट नहीं करना है, ठीक है, कंसिस्ट इन। तो दो सेंटेंस अगर बनाने हो, true happiness often consist in finding contentment in small things rather than chasing great ambition. True happiness किस चीज में कंसिस्ट करती है, है ना, कंटेंटमेंट, शांति, छोटी चीजों में कंटेंटमेंट पाना रादर देन बड़े बड़े एम्बिशंस के पीछे भागना। कंसिस्ट है ना किसको करता है। दूसरा, the sense of good leadership consist in the ability to inspire and motivate others. Good leadership की एसेंस क्या है कि एक इंसान इंस्पायर कर सके, मोटिवेट कर सके दूसरों को, सिर्फ कमांड्स ही नहीं देनी है कि बस ऐसा करो, out of the position power की मैं इस चेयर पे बैठा हूं तो मेरी सुननी पड़ेगी, वहां से नहीं, ये है कि आप इंस्पायर कर पाओ लोगों को, मोटिवेट कर पाओ, वहां से शुरू होता है।
ठीक है, तो वही इन्होंने कहा था दो सेंटेंस बनाओ, है ना, कंसिस्ट इनके, तो दो सेंटेंसेस बनाने हैं। इसके बाद प्रश्न है make a precis of the following passage in about one third of the length, है ना, and give a suitable title. तो क्या करना है, एक प्रेसी बनाना है और उसको एक सूटेबल टाइटल देना है। जब हम प्रेसी की बात करते हैं ये क्या है, नहीं, कंसाइज समरी बनानी है टेक्स्ट की, है ना, और उसमें क्या होना चाहिए, जो की पॉइंट्स हैं वो हमने ध्यान रखने हैं और स्ट्रक्चर ध्यान रखना है। स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है, पहले क्या हुआ बाद में क्या हुआ, उस चीज की जो स्ट्रक्चरिंग है उसको ध्यान में रखना होता है। ठीक है, प्रेसी कैसे लिखते हैं, है ना, अगर देखना सबसे पहले तो भाई वो ये ओरिजिनल टेक्स्ट पढ़ो, थॉरली एक बार उसको पढ़ो, उसका जो मेन आइडिया है उसको समझो, उसके अंदर जो आर्ग्यूमेंट्स दिए हुए हैं उसको समझो, और ओवरऑल हमसे क्या एक्सपेक्ट किया जाता है कि इसकी जो मेन थीम है, ठीक है, मेन टोन है, इसको समझो। जो स्पीकर है वो जो बात कर रहा है उसकी टोन क्या है, उसके आर्ग्यूमेंट्स क्या है, उसको समझना। एक बार पढ़ा फिर उसको मल्टीपल रीडिंग्स दो ताकि कॉम्प्रिहेंशन बेटर हो सके। एक बार पढ़ने के बाद दोबारा पढ़ो, साथ में अंडरलाइन करते चलो। ठीक है, तो मेन चीजें निकालनी है। फिर इसमें क्या है, कुछ कोर एलिमेंट्स होते हैं जिनको आइडेंटिफाई करना होता है, इनको अंडरलाइन करना होता है कि मेरा मेन आइडिया क्या है। तो इसमें जो प्राइमरी आर्ग्यूमेंट क्या है उस जो आपको दिया हुआ है, थीसिस कहें या जो पॉइंट कहें या जो पैराग्राफ कहें, ठीक है। फिर उसमें सपोर्टिंग आर्ग्यूमेंट्स, तो आपने ये देखना है कि मेन आइडिया को कौन-कौन से आर्ग्यूमेंट्स हैं जो उसको सपोर्ट कर रहे होते हैं, उससे जुड़े होते हैं, और वो ऑथर ने लिखा क्यों है। किसी भी चीज को लिखने के पीछे एक इंसान के दिमाग में कुछ चल रहा होता है, तो उस ऑथर का ऑब्जेक्टिव क्या है इसको लिखने के पीछे, वो समझना। एक बार जब हमने इतना कर दिया, देख लिया, अंडरलाइन कर दिया, फिर उसमें नोट टेकिंग करना, हाईलाइट करना है, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लग रहे हैं उनको हाईलाइट कर दो। ठीक है, मेन पॉइंट्स हैं उनको, उनके ब्रीफ नोट्स बना सकते हैं। और ऐसा कुछ नहीं कि अलग से कागज में देखो, उसकी लाइंस के बीच में जगह होती है, थोड़ा थोड़ा तुम वहीं पर भी मेन पॉइंट्स को अगर कंसाइज करना चाहो कर सकते हो। फिर लिखना शुरू करो। ठीक है, एक बेसिक ड्राफ्ट, रफ ड्राफ्ट बनाओ। प्रेसी के लिए आपको एक अलग से कागज दिया हुआ होता है जिस पे लिखना होता है, लेकिन सजेस्टेड है पहले उसको एक बार लिख लो अपनी शीट में, उसके बाद उस एक कागज मिलता है उसमें बॉक्सेस बने होते हैं, हर बॉक्स के अंदर एक शब्द लिखना होता है। ठीक है ना, तो पहले एक बार उसका रफ ड्राफ्ट बना लो। जो बच्चे सीधा ही फेयर करते हैं ना, है ना, मतलब नहीं, मतलब एडवाइजेबल मेरी तरफ से। कोशिश करो, थोड़ा ही टाइम लगता है। तो आप बिगिन करो, स्टेटमेंट ऑथर की क्या है, है ना, उसका जॉनर क्या है, टाइटल क्या है, मेन बात क्या हो रही है, फिर समराइज करो जो भी की पॉइंट्स है, लेकिन एक लॉजिकल ऑर्डर ध्यान रखना, पहले क्या हुआ बाद में क्या हुआ वो वैसा ही रखना चाहिए। जो स्ट्रक्चर है ओरिजिनल टेक्स्ट का उसका ध्यान रखो। बाकी वही क्लैरिटी दिखनी चाहिए, ब्रेविटी होनी चाहिए, कंप्लीटनेस आनी चाहिए, ठीक है। तो जो हम बात करते हैं अच्छे प्रेसी में क्या डिमांड किया जाता है, क्लियर हो, ठीक है, समझ आना चाहिए, अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए, बहुत ही क्लियर होना चाहिए। जिसने ओरिजिनल टेक्स्ट नहीं भी पढ़ा है वो भी अगर आपका प्रेसी पढ़ता है तो उसको वो सारी बात समझ आ जाती है जो उसने उस प्रेसी में कही थी। कंसाइज होना चाहिए, ठीक है, सिग्निफिकेंटली छोटा होना चाहिए ओरिजिनल टेक्स्ट से, जनरली मिनिमम वन थर्ड, ठीक है ना। अगर तीन पैराग्राफ है तो एक पैराग्राफ, जितने शब्द है उसका वन थर्ड के अराउंड, ठीक है, तो कम होना चाहिए। और ऑब्जेक्टिविटी, इसमें एक चीज समझना कि आपका एक अनबायस्ड होना चाहिए, अपना ओपिनियन मत डालो। तुम नहीं लिख रहे हो, जो किसी ने कहा है उस पे वही लिखना है, ना अपना कोई ओपिनियन देना है, ना कोई इंटरप्रिटेशन डालनी है, ठीक है। जो उसमें लिखा गया है उसी को कंसाइज करके आपने लिखना है। और कोहरेंस होनी चाहिए, जो आइडिया है वो लॉजिकली फ्लो करना चाहिए, ठीक है। जो भी ओरिजिनल टेक्स्ट है, आर्ग्यूमेंट्स हैं, है ना, वो उसमें रहने चाहिए, वो स्ट्रक्चरिंग शिफ्ट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और कुछ जो मिस्टेक्स आपने अवॉइड करनी है कि एक तो पर्सनल ओपिनियन, बहुत लोग अपनी इंटरप्रिटेशन और वैल्यूज ऐड करने लग जाते हैं, आपसे किसी ने नहीं पूछी आप क्या सोच रहे हो, जो लिखा है जो दिया गया है उसी को कंसाइज करके बताओ, है ना। और कई बार असेंशियल इंफॉर्मेशन जो आर्ग्यूमेंट्स के लिए जरूरी है वो छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। और टेक्स्ट कुछ लोग डायरेक्टली कॉपी कर देते हैं, अपने शब्दों में लिखना है, वर्बैटिम नहीं लिखना है, पैराफ्रेज नहीं करना है। कोशिश करो, है ना, कि अपने शब्दों में उस चीज को लिखो। आइडिया देखो, ऑब्वियसली कुछ शब्द सेम रहेंगे, अब जो कीवर्ड है कीवर्ड तो सेम ही रहता है ना, बट उसके साथ जो चीजें आप लगा रहे हो, ठीक है ना, उनको आप अपने लैंग्वेज में लिखो। तो वही इसीलिए कीवर्ड्स है, है ना। बाकी फिर फाइनलाइज करो, एक बार लिखा फिर उसको रिव्यू करो कि ओरिजिनल टेक्स्ट से एडहियर कर रहा है कि नहीं, ग्रामेटिकली एक्यूरेट है कि नहीं, ठीक है। कंपेयर करो ओरिजिनल के साथ, और फिर जब आप अवेयर कंपेयर करोगे फिर इंश्योर करो कि क्रिटिकल पॉइंट्स है वो सारे इंक्लूडेड है कि नहीं। एक बार आपको लगता है थोड़ा बहुत उसमें चेंज किया जा सकता है, पेंसिल से फटाफट चेंज करो, फाइनल हो गया, फाइनल होने के बाद जो पेपर मिला हुआ है उसमें उसको जल्दी से भर देना है।
ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना। तो पहले एक रफ ड्राफ्ट बना लेना चाहिए। आप चाहो मतलब छोटे छोटे मतलब पेपर में जगह होती है बीच में ना दो लाइंस के, उसमें भी छोटा छोटा उसको कर सकते हो, ठीक है ना, अगर अपने शब्दों में छोटा करके लिखना है। फिर बाद में उस सबको इकट्ठा करके, जैसे जो पढ़ा थोड़ा सा उसको कंसाइज किया, दूसरे को कंसाइज किया, मेन मेन पॉइंट किए, बाद में उसको रिफ्रेज किया, रिफ्रेज करने के बाद फिर देखो उसमें क्या इंप्रूवमेंट चाहिए और फिर उसको लिख लो। तो यहाँ प्रेसी बनाना है, ठीक है। तो most of India's philosophical system and her most significant ideals and concepts originated centuries ago. तो क्या बात कह रहे हैं, जो फिलोसफिकल सिस्टम है, आइडियाज है, कंसेप्ट्स है, कब इवॉल्व किए हैं? बहुत सेंचुरीज पहले किए हैं। However, understanding the Indian philosophy does not mean that our concern is merely of antiquarian interest. Philosophy को समझना सिर्फ एंटीक्वेरियन इंटरेस्ट के लिए नहीं है, तो और भी चीजें रहेंगी। अदरवाइज क्या होता है कि डिस्प्ले एक एस्पेक्ट क्या है कि इंडियन फिलोसफी की कंसर्न सिर्फ है ना एंटीक्वेरियन नहीं है, जान पहचान वाली बातें ही नहीं, थोड़ा डेप्थ। अब क्या किस चीज से कंसर्न्ड है? We are concerned with India's philosophical views. Philosophical views से हम कंसर्न्ड है। क्यों? Because they provide the guiding principle of the life of the people. ये क्या बता रहा है कि लोगों को, कि जीवन को जो प्रिंसिपल्स गाइड करते हैं वो इससे हमको समझ आते हैं, ठीक है। The ideas and concepts that are quite significant as the world has turn to them for new insights. ये कैसे आइडियाज है? वर्ल्ड हमारा क्या कर रहा है, इनसे नए आइडियाज, नए insights के लिए और डीपर विजडम के लिए टर्न अप हम करते हैं। No matter how old this knowledge is, है ना, चाहे कितनी भी पुरानी हो, we Indians are deeply rooted in our philosophy. क्या हम है अपनी फिलोसफी में deeply rooted? India is not wholly remoulded in the outside, है ना, जैसे वेस्टर्न इन्फ्लुएंसेस में ही थोड़ी है हम सिर्फ रिमोल्डिंग, ऐसा नहीं, मोल्डिंग, रिमोल्डिंग क्या होती है? दोबारा से बदलना, मोल्डिंग है ना, चेंज करना शेप्स को। तो रिमोल्ड जो हम not wholly remoulded in the outside western influences, बाहर से ही नहीं, जो स्ट्राइकिंग डेवलपमेंट्स है और जो चेंजेस है कहाँ हो रहे हैं? In contemporary India, not out of accord with the Indian tradition, though they are out of accord with some of the distortions and excesses of that tradition, which arose primarily under the stress and pressure of unfortunate events and almost unbearable circumstances. क्या बात कह रहे हैं? जो डेवलपमेंट्स हो रही है, चेंजेस हो रही है कंटेम्प्रेरी इंडिया में, कैसे है? एक इंडियन ट्रेडिशन, बट किस बेसिस पे? उसके साथ कुछ डिस्टॉर्शंस हो रही है, कुछ एक्सेसेस हो रही है। क्यों हो रही है वो? क्योंकि स्ट्रेस और प्रेशर पड़ रहा है अनफॉर्चुनेट इवेंट्स का, है ना, कुछ अनबियरेबल सर्कमस्टांसेस का। तो जो अपरेंट इन Compatibility of traditions of India. क्या कह रहे हैं? इनकम्पैटिबल क्या होता है? दो चीजें एक साथ सही से चले। ये क्या कह रहे हैं कि इनकम्पैटिबल है ट्रेडिशन किसके साथ? कंटेम्प्रेरी इंडिया। क्यों हो रहा है? Basically only that, only that apparent. ये कैसा है? बस थोड़ा बहुत दिखावे में हमको ऐसा लगता है कि क्या है कंटेम्प्रेरी इंडिया और जो हमारी वैल्यूज थी ट्रेडिशनल इंडिया की, ये दोनों कंपैटिबल नहीं है। बट ऐसा है, ये अपरेंट है, ऊपर ऊपर से लगता है। Long range comprehensive and deep understanding, अगर हम क्या करेंगे, एक long range comprehensive in depth understanding लाए, है ना, विल करेक्ट सच इंप्रेशन। ये जो इंप्रेशन है हमारा कि दोनों अलग है, अगर हम समझे सच में अपने ट्रेडिशन को तो वो बदलाव आएगा। This they there are changes, yes, but changes within the essential context of the many sided and inclusive tradition that is India. क्या बदलाव है? बदलाव है, लेकिन किसके अंदर? जो एसेंशियल कॉन्टेक्स्ट है हमारे, बहुत साइडेड और इंक्लूसिव ट्रेडिशन है, उसमें थोड़ा थोड़ा बदलाव आ रहा है। और जो कंटेम्प्रेरी इंटरेस्ट है रेज करने का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का, है ना, ये किस पे एम्फसाइज कर रहा है? प्रैक्टिकल एक्टिविटीज, प्रैक्टिकल आइडियलिज्म, है ना, जो बदलाव प्रैक्टिकल है, is an intrinsic to India's mind as it could be to any other people on the earth. जो हम बदलाव की बातें कर रहे हैं, कैसा है? प्रैक्टिकल आइडियलिज्म, और ये इंट्रिंसिक है हमारे माइंड में, है ना, जैसे कि किसी भी इंसान के लिए हो पूरे वर्ल्ड में। It can be clearly observe that deep spirituality which is so dominant in India both in thought and life है। स्पिरिचुअलिटी इंडिया में डोमिनेंट थॉट में भी और लाइफ में भी, is not so other worldly और आइडियलिस्टिक। ऐसा नहीं बस दिखावे के लिए, आइडियलिज्म के लिए है, इज, है ना, इज एज पेसिमिस्ट या फिर नेगेटिव है। तो इतना कोई नेगेटिव नहीं है, कोई आइडियलिस्टिक नहीं है। There is no incompatibility in this regard. जो हम बात कह रहे हैं हमारी फिलोसफी की, ऐसा नहीं है कि वो कंपैटिबल नहीं है या इनकम्पैटिबल है। Philosophy is not merely a medium of understanding a culture. Philosophy से सिर्फ आप कल्चर को अंडरस्टैंड नहीं करते। In this really the search for knowledge truth India provides the basis for a potential philosophical renaissance. Philosophy से हमको क्या मिल रहा है? जो इंडिया के जो ट्रेडिशन है उससे हमको नॉलेज मिलता है, ट्रुथ मिलता है, और उससे क्या होगा? रेनेसा। रेनेसा क्या होता है, है ना, रिबर्थ। ये अगर वर्ड की हम बात करें ना, जैसे वेस्ट में रेनेसा हुआ जब लोग सोचने लगे, तो एक आइडियोलॉजिकल चेंज जब आ रहा है तो एक फिलोसफिकल रेनेसा की बात हो रही है। If only the rest of the world, specially the West, will search out the new insights. अगर, है ना, जो हमारा वर्ल्ड है, rest of the world India के अलावा, स्पेशली जैसे हम वेस्ट की बात करते हैं, क्या सर्च करेगा? नए insight, the new institution, the new attitude and the method which might at least supplement और enlarge if not replace और correct the perspective of the western mind. क्या कह रहे हैं? अगर ध्यान से देखा जाए इनसाइट्स पे तो फिर क्या होगा, जो बाहर के insights है, सोचने का तरीका, इंस्टीट्यूशन है, अगर बदले ना एटलीस्ट, है ना, रिप्लेस तो चेंज ही कर देना, बट उसमें कुछ ना कुछ चेंज आएगा, सप्लीमेंट करेगा, उसको बड़ा करेगा, ठीक है, और करेक्ट करेगा जो पर्सपेक्टिव है वेस्टर्नर्स के माइंड में। एक प्रोफेसर जॉर्ज पी कॉगनर क्या कहते हैं, question here is not so much whether India can contribute as whether the West is ready to receive. कि प्रश्न ये नहीं है कि हिंदुस्तान इंडिया कुछ बता सकता है नहीं, प्रश्न ये है कि वेस्ट रिसीव करने को तैयार है। इम्प्लिसिटली क्या कह रहे हैं, इंडिया तो बताने के लिए कॉम्पिटेंट है ही, उसका ट्रेडिशन इतना ज्यादा इन डेप्थ है कि उसके पास बहुत कुछ है सिखाने को, आप ये बात तो आप सीखने को तैयार होगे नहीं, ठीक है। As in the case of understanding so in the case of learning from other people. समझने से मतलब वही सीखना और समझना, जैसे अंडरस्टैंडिंग की बात है वही एक लर्निंग वाली बात भी है। कुछ रिमार्केबल एट्रीब्यूट्स और एटीट्यूड जरूरी है and very difficult to adopt. Yes, दूसरे से सीखने के लिए पहले समझना, फिर समझने के बाद सीखना, इसके लिए एक एटीट्यूड है ना, वही एट्रीब्यूट्स चाहिए कुछ आ, हमारे, मतलब वही एटीट्यूड में कुछ एट्रीब्यूट्स है जो जरूरी है और मुश्किल है अडॉप्ट करना। Perhaps it is even more important to learn from other people that the outsider must come with the spirit of humility. ये चीज सीखना है ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाहर से जो आ रहा है, सीखने जो आ रहा है, कैसे हो उसमें ह्यूमिलिटी हो, हम कहते हैं ना हम्बल होना चाहिए, तभी तो सीखेंगे, है ना। विद ओपन माइंडेडनेस, अगर बाहर से आ रहे हैं आप हम्बल हो, ओपन माइंडेड हो, कॉर्डियल हो, willing and determination to learn और लर्निंग, है ना, will be impossible और सुपरफिशियल। अगर वो विलिंग टू लर्न है तो ठीक है, वरना क्या होगा, लर्निंग इम्पॉसिबल हो जाएगी या सिर्फ ऊपर ऊपर से सुपरफिशियल हो जाएगी। Over simplification and distortion are the inevitable results of the partial and superficial knowledge of complex Indian philosophical tradition. क्या कर रहे हैं, ओवर सिंप्लीफिकेशन कर रहे हैं, ज्यादा ही सिंपल, या फिर डिस्टॉर्ट करना, है ना, ये रिजल्ट है अगर आप सुपरफिशियल नॉलेज लोगे हमारा जो कॉम्प्लेक्स ट्रेडिशन है इसका, ठीक है। तो ये पूरा पैराग्राफ था, इसके ऊपर प्रेसी बनाना है। तो यहाँ पर जैसे हम बात कर रहे हैं तो क्या थीम्स है, पहले हमने देखा कि कैसे लिखना है, ओरिजिनल टेक्स्ट को एक बार पढ़ो, ठीक है, मल्टीपल रीडिंग्स हम करेंगे, उसमें कोर एलिमेंट्स क्या है, प्राइमरी आर्ग्यूमेंट क्या है उसको देखना, सपोर्टिंग आर्ग्यूमेंट क्या है उसको देखना, और बंदा लिख क्यों रहा है उस चीज को समझाना। यहाँ पर क्या बात हो रही है सारी, है ना, हमारे ट्रेडिशन के बारे में, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी और उसकी दूसरों को सिखाने की पावर और उसको लर्न करने के लिए जो ह्यूमिलिटी है उसकी बात है। उसमें नोट टेक करना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उनको निकालना है, फिर जब लिखेंगे तो की पॉइंट्स को हम समराइज करेंगे, क्लैरिटी रखेंगे। तो क्या ध्यान रखना है, क्लैरिटी, कॉन्शियसनेस और ऑब्जेक्टिविटी, इन तीन चीजों का हम ध्यान रखेंगे, ठीक है। पर्सनल ओपिनियन नहीं डालने हैं, है ना, एसेंशियल इंफॉर्मेशन है इसको नहीं हटाना है, टेक्स्ट को कॉपी नहीं करना है, लाइंस को, है ना। फिर चेक करना लास्ट में लिख के कि एडहियर कर रहा है या नहीं कर रहा है, एक्यूरेसी है कि नहीं। तो अगर देखिए वो टाइटल, इसका एक टाइटल बनाना पड़ेगा जब आप लिखते हो, तो ओवरऑल टाइटल ऐसा होना चाहिए कि जो आपका पैराग्राफ है उसकी जो एसेंस है वो टाइटल के अंदर आनी चाहिए। जैसे essence of Indian philosophy in modern times, दोनों चीजें है ना, एक इंडियन फिलोसफी की बात हो रही है और मॉडर्न टाइम्स की भी बात हो रही है। तो जब हम प्रेसे बनाएंगे तो सबसे पहले मेन आइडिया क्या है, अगर आप यहाँ देखो कि जो इंड्योर कर रहा है रेलेवेंस इंडिया की फिलोसफी कंटेम्प्रेरी टाइम्स में, और पोटेंशियल जो कंट्रीब्यूशन हम कर सकते हैं ग्लोबल थॉट, इसके बारे में बात हो रही है, है ना। क्या चीजें, एक कि फिलोसफी है ना रेलेवेंट है या नहीं आजकल, और कंट्रीब्यूट कैसे कर सकते हैं ग्लोबल थॉट को, कैसे वो सीख सकते हैं उनसे, है ना। इसमें टोन कैसी है बंदे की, रिफ्लेक्टिव है, है ना, जो भी बात कह रहा है उसको एक्सप्लेन कर रहा है, एनालाइज कर रहा है, है ना, एनालिटिकल है, रिफ्लेक्टिव है। फिर अगर आप देखोगे की पॉइंट्स क्या क्या है, एक कि फिलोसफिकल सिस्टम हमारा कैसा है, एज ओल्ड है, फिर भी आज को भी इन्फ्लुएंस कर रहा है। क्या ये बात थी, फिलोसफिकल सिस्टम इवन दो पुराना है बट स्टिल मॉडर्न लाइफ को इन्फ्लुएंस कर रहा है। कॉन्टेम्परेरी, कॉन्टेम्परेरी जो भी इंडिया की डेवलपमेंट्स हैं, ये क्या हमारी वैल्यूज के साथ अलाइन कर रही है, ये बात कही है। फिर जो स्पिरिचुअलिटी है और प्रैक्टिकल आइडियलिज्म है, ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है, इंक्लूसिव है, ठीक है, स्पिरिचुअलिटी और हमारा आइडियलिज्म कैसा है, प्रैक्टिकल है। और फिर क्या बात करी है, वेस्ट इसका फायदा उठा सकता है, है ना, वेस्ट इन चीजों का फायदा हमसे ले सकता है। फिर क्या करना है, इसको पैराफ्रेज करना शुरू कर दो, जैसे इंडियाज एंशिएंट फिलोसफी क्या continues to guide its modern ethos and hold valuable insights for global understanding. फिर despite modernisation India's development reflects its traditional values. Contrary to perception of incompatibility, India's spirituality complements its practical approach to progress. The Western world stands to gain from India's philosophical depth, provided it approaches with openness and humility. उसी चीज को कर दिया, कंसाइज कर दो, छोटा कर दो, फिर रिव्यू करो कि जितने भी पॉइंट्स है इंक्लूडेड है या नहीं है, फ्लो है कि नहीं, क्लैरिटी है कि नहीं, लेंथ कितनी रखनी है उसका ध्यान रखना है। फिर वही फाइनल, नॉर्मली टाइटल हम लास्ट में देते हैं, एक टाइटल लेना है जो पूरे को इनकैप्सुलेट करे, फिर एडहियर कर रहा है कि नहीं ओरिजिनल मीनिंग को और टोन को, इसको देखो। और वही जो हम बात कहते हैं ना कि सिर्फ ये समरी नहीं है, लेकिन क्या है, एक एनालिटिकल रिप्रेजेंटेशन है ओरिजिनल टेक्स्ट का। क्लियर होना चाहिए, कंसाइज होना चाहिए, और जो कोर मैसेज है, कोर मैसेज इफेक्टिवली पहुंचना चाहिए दूसरे तक, इसलिए हम प्रेसी को लिखते हैं।
ठीक है, जब मैं आंसर्स डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपको स्ट्रक्चर्स दूँ, ठीक है। आंसर्स आप खुद लिखो, कोशिश करो बताने की। देखो आंसर बनाना आसान होता है, बता दूं सीधा सीधा ये आंसर है। मैं ये चाह रहा हूं कि आप उस प्रोसेस को समझो, स्ट्रक्चर्स को समझो और उनको करो। जैसे ऐसे है या वो रिपोर्ट है या फॉर दैट मैटर लेटर है, मैं चाह रहा हूँ खुद लिखो, एक बार आराम से लिखो। इवन जो हम यहाँ बात कर रहे हैं पैसेजेस की, ठीक है, एक बार पढ़ो फिर से और फिर से उनको अटेम्प्ट करो, ठीक है। चलिए, discussion से ये चीज हो जाती है ना कि एक डायरेक्शन मिल जाती है कि ये ये चीजें हैं, ये ये थीम्स हैं, इन पे प्रश्न आते हैं, ताकि आप उनको बार बार प्रैक्टिस कर सको। थोड़ा सा हमेशा थीम्स का ध्यान रखना और उस पर प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है। इसी उम्मीद के साथ हमारा कल हमारे आज से बेहतर होगा। ऑल द बेस्ट, है ना। चलो।